Welcome friend, Yukti IAS की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं amar arvind आप लोगों का स्वागत करता हूं। आज 22 सितंबर है, तो दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण न्यूज़पेपर में यूपीएससी और स्टेट पीसीएस के साथ साथ जितने भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम हैं उससे रिलेटेड PT, Mains और इंटरव्यू और इन कौन-कौन से न्यूज़ को कवर किया गया है उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। साथ ही साथ उसके मेन पार्ट और सब पार्ट को देखते आगे चलेंगे। आगे बढ़ने से पहले आप लोग ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाएं ताकि सारे नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और जो हमारे पुराने और नए लिसनर हैं, चैनल को ज़रूर शेयर कीजिए WhatsApp group, Facebook group, Telegram group, WhatsApp status के तौर पर आप हमें प्रमोट कर सकते हैं ताकि और भी लोग हमसे जुड़े, लोगों को क्यूरियोसिटी बढ़े कि yukti ias है क्या और वो क्या एग्ज़ाम ओरिएंट बात कर रहा है, टू दी पॉइंट बात कर रहा है, और इससे अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने में हमारी सहायता कीजिए। साथ ही साथ लाइक और शेयर करना एकदम, लाइक और कमेंट करना एकदम नहीं भूलिए। इससे इंटरनल मोटिवेशन मिलता रहता है और साथ ही दिशा पता चलता है कि किस दिशा में और भी हमें सुधार करने की ज़रूरत है। और yukti ias हमेशा टू वे कम्युनिकेशन की बात करता है, तो आप लोग इसको सफल बनाइए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक बहुत सा दिया हुआ है, जिसमें आप लोगों को ऐप और वेबसाइट का लिंक दिया हुआ है, तो आप उसे यूज़ कीजिएगा। बहुत से लोगों को ऐप डाउनलोड करने में प्रॉब्लम हो रही है, तो उससे रिलेटेड एक वीडियो बना दूंगा। हालांकि देखिए, गूगल प्ले स्टोर पर जाइएगा, आपके मोबाइल में गूगल प्ले स्टोर होता है, गूगल प्ले स्टोर से yukti ias टाइप कीजिएगा, आप लोग हमें पाइएगा वहाँ। अगर सिंपल सा या नहीं, ये नहीं कर पाते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में आप जा सकते हैं, वहाँ पर लिंक दिया हुआ है ऐप डाउनलोड करने का, तो वहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते, कर सकते हैं। नहीं तो आप गूगल पर सर्च कीजिएगा W W dot Yukti I S, Yukti I S का वेबसाइट ओपन हो जाएगा। वेबसाइट ओपन पर वेबसाइट को भी यूज कर सकते हैं, साथ ही साथ वहां पर ऐप का लिंक भी दिया हुआ है, जहां पर लोगो yukti ias का होगा उसे टच कीजिएगा, ऐप का लिंक मिल जाएगा, या गूगल लिखा होगा ब्लैक कलर में गूगल ऐप, उससे टच कीजिएगा तो आप डायरेक्ट गूगल प्ले के स्टोर पर आ जाइएगा, वहां से ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको केवल अपना पर्सनल डिटेल्स देना होता है, जिसमें आप ईमेल आईडी को देना होगा या मोबाइल नंबर दे सकते हैं, दोनों में से कोई दे सकते हैं। आपको एक ओपीटी जाएगा आपके नम-, मोबाइल नंबर पर या रजिस्टर्ड जो आप ईमेल करिएगा, वहाँ पे क्रिएट पासवर्ड होता है, क्रिएट पासवर्ड करके उसके बाद ओपन। बहुत इजी फॉर्मेट है, बस एक बार सही तरीके से आप लोग कीजिएगा, आप लोग हम बेहतर तरीके से जुड़ जाइएगा yukti ias। और yukti ias पर बहुत सा फैसिलिटी आप लोग को दिया जा रहा है, तो आप लोग उसे ज़रूर लाभ लीजिए ताकि आने वाले समय में आप लोग इसका बेहतर उपयोग कर सके। चलिए हम लोग बात करते हैं। जैसा कि कल मैंने आप लोगों को बताया था, न्यूज़ में क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, किस न्यूज़ को छोड़ना है, यह इम्पोर्टेंट होता है एक यूपीएससी और पीसीएस एस्पिरेंट के लिए। आज भी दैनिक जागरण आप लोगों के लिए यही समझा रहा है। देखिए फर्स्ट पेपर में क्या है, पहला खबर में कुछ राजनीतिक बातें, चर्चा परिचर्चा जो आपको यूपीएससी और पीसीएस के किसी भी एग्ज़ाम में नहीं पूछेगा। आंतरिक मामला है किसी भी पार्टी का तो ये नहीं पूछता है। मोदी को राय, मोदी का राजनीतिक करियर खत्म करने की साजिश चल रही है, षड्यंत्र उजागर हुआ है, तो इसके संदर्भ में भी बातें हैं। तो ये भी देखिए किसी व्यक्ति विशेष से रिलेटेड है, तो यह आपको नहीं प्रश्न आएगा। अब देखिए इस प्रकार के देश में बहुत से छापेमारी होती है। दिल्ली पुलिस ने मुंबई के बंदरगाह पकड़े 345 किलो हेरोइन। तो हेरोइन से संबंधित आपको PT में प्रश्न क्रिएट किया जा सकता है, हेरोइन क्या मादक पदार्थ के श्रेणी में आता है, उससे संबंधित एक्ट के बारे में। तो आपको बस गूगल सर्च कर लेना है हेरोइन के संदर्भ में कि किस प्रकार के मादक पदार्थ के संदर्भ में ये आता है, अन्यथा ये आपको और कहीं भी इससे रिलेटेड नहीं आएगा, ड्रग्स के संदर्भ में चीज़ें देखने को मिलेगी। तो देखते हैं कि पहला पेज में आपको बहुत सा खबर जो है आपके एग्ज़ाम ओरिएंट नहीं है, तो हम लोग इस पर कवर नहीं करेंगे। जो एग्ज़ाम ओरिएंट है उस पर हम लोग बात करेंगे। जैसे कर्नाटक में केवल कक्षा में हिजाब पहनने पर रोक है, और जैसा जान रहे हैं आप लोग कर्ना सुप्रीम कोर्ट में कर्नाटक हाई कोर्ट के निर्णय को, को दिया गया, वहाँ पर चर्चा चल रहा है, रिट दायर किया गया उसके खिलाफ कर्नाटक हाई कोर्ट हाई कोर्ट के निर्णय के विरुद्ध में। तो देखिए बातें बहुत सी चीज़ें निकल कर सामने आ रही है। जो चीज़ें मैंने आपको पहले दिन हिजाब मामले में बताया था, अब कमोवेश वही सब बातें आपको इस दलील में देखने को मिल रही है। और न्यायालय में यह मामला है तो अधिक टिप्पणी करने की ज़रूरत नहीं है, जब फैसला आ जाएगा तो उसके ही संदर्भ में हम लोग बात चर्चा करेंगे। पर जो बात मैंने कहा था उसे नोटिफाई आप लोग ज़रूर कीजिएगा, क्या उस संदर्भ में मैंने बातें की थी, वीडियो पहले का है, आप लोग वीडियो प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा, वहाँ से आप लोग टाई अप कीजिए क्या मैंने उस दिन जो बातें की थी क्या उसी दिशा में बढ़ रहा है। कर्नाटक का हाई कोर्ट का जो मामला है हिजाब के संदर्भ में, तो आप लोग देखते होंगे मैंने वहाँ बोला था स्कूल या विद्यालय को किसी धार्मिक मंच का रूप न दे। कहने का मतलब मैंने ये बात बोली थी कि किसी भी धार्मिक मान्यताओं को वहाँ तरजीह नहीं देनी चाहिए ताकि धार्मिक मंच न बन सके। मैंने एक यह बात बोला था और ये देखिए इसी दिशा में यह बात बोली गई है। कर्नाटक के जो सॉलिटर एडिशनल सॉलिटर जनरल हैं के एम नटराजन, उनके द्वारा बोला गया है। क्या बता देना चाहता हूँ, सरकार किसी भी धार्मिक पहलू का को नहीं छुआ, बहुत जिस पर बहुत हो हल्ला हो रहा है कि हिजाब पर रोक लगा दी गई, ऐसा नहीं है। राज्य में हिजाब पर कोई प्रतिबंध नहीं, यानी राज्य के स्कूल छोड़कर बारिश सभी जगह हिजाब पहनना लोगों की स्वतंत्रता है, वो पहन सकते हैं, उनकी व्यक्तिगत स्वतंत्रता है और उनकी इच्छा है, वो धार्मिक मान्यताओं को स्थापित कर सकते हैं। तो यहाँ यूनिफॉर्म तय और उसकी उसी में आना होगा, अर्थात पंथ निरपेक्ष जगह है, विद्यालय पंथ निरपेक्ष जगह। मैंने वहाँ बताया था धार्मिक मंच नहीं है, तो धार्मिक मंच कहने का मतलब पंथ निरपेक्ष भी यहाँ बात आ, बातें आ जाती है। तो देखिए सॉलिसिटर जनरल जो है, एडिशनल सॉलिसिटर जनरल, उनके द्वारा भी यही बात बोली गई और यही मानक है। किसी भी समस्या के समाधान के लिए हम मौलिक अधिकारों के संदर्भ में ही बात करेंगे। तो क्या स्कूल या विद्यालय को पंथ निरपेक्ष के रूप में देखना, देखा जाना चाहिए या धार्मिक मंचों के द्वारा, धार्मिक मंचों के रूप में स्थापित किया जाना चाहिए? तो मैंने उस दिन व्यक्तिगत रूप से भी यह बात बोली थी कि नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, किसी भी विद्यालय में उसे धार्मिक रंग नहीं देना चाहिए। धार्मिक शिक्षाओं के लिए अलग-अलग क्रिया, क्रिया, क्रियाशाले या क्रियाविधि होती है, वहाँ पर आप धार्मिक रूप से अपनी चीज़ों को ले जा सकते हैं। धार्मिक मान्यताओं जैसे आप मस्जिद है, मंदिर है या चर्च घर है, और भी जो पंथों का जो अपना धर्मस्थली है, वहाँ पर आकर अपनी मान्यताओं को स्थापित कर सकते हैं। वहाँ जो भी स्वतंत्रता, वहाँ कोई रोक टोक नहीं करेगा। पर विद्यालय और स्कूल जो स्कूल जो होते हैं वो ओपन थॉट के रूप में अपनाए जाते हैं, ताकि बच्चों का जो सर्वांगीण विकास हो, वहाँ पर धर्मनिरपेक्षता, पंथ निरपेक्षता और साथ ही साथ सामाजिक मान्यताओं के साथ साथ विकास के जो मानक है उसको स्थापित किया जा सके, राष्ट्रीय एकता के संदर्भ में लोगों को समझाया जा सके, समानता के पक्ष को समझाया जा सके, क्योंकि जो भी बच्चा स्कूल आ रहा है, प्राइमरी से लेकर हाई स्कूल तक जा रहा है, तो उसमें सभी लोगों में समान व्यवहार, समान आचरण, समान सैद्धांतिक पहलुओं को बढ़ावा दिया जा सके। और जो मैंने बात उस दिन भी बोला था, आज भी यही बात बोल रहा हूँ और आने वाले समय में यही बातें होंगी। देखिएगा, न्यायालय का भी निर्णय इसी इर्द गिर्द होगा, क्योंकि कुछ चीज़ें होती हैं धार्मिक मान्यताओं से इतर भी काम करने चाहिए। हर चीज़ में धार्मिक मान्यताएं स्थापित नहीं की जा सकती। अगर कोई राज्य अपने, अपने मामलों में, आंतरिक मामलों में धार्मिक मान्यताओं को स्थापित करने लगता है तो समझिए कि जो हमारा सर्वांगीण विकास है कहीं न कहीं रुकता है। क्योंकि समानांतर स्थिति में देखा जाए, बहुल जो हमारी विरासत है, हमारे सांस्कृतिक विरासत जिस रूप से है उसे समान औसत के रूप में देखा जाए तो यहाँ पर चेक एंड बैलेंस थ्योरी बहुत ज़रूरी है अपनाना। ऐसा नहीं किसी खास विशेष धर्म को वरीयता मिल जाए, ऐसा नहीं किसी खास धर्म विशेष को कमज़ोर कर दिया जाए उनकी धार्मिक मान्यताओं को। इसलिए चेक एंड बैलेंस थ्योरी बहुत ज़रूरी है अपनाना। और ये सब जो मामले, ऐसे मामले होते हैं उसमें चेक एंड बैलेंस की ही थ्योरी अपनाई जाती है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, यही सब चीज़ें अपडेट होंगे, आप लोग चीज़ों को देखते रहिएगा। देखिए अब एक और हो गया नया न्यूज़ आ गया, जैसे सेफ्टी बेल्ट के रोड सेफ्टी रोड सेफ्टी के संदर्भ में लगातार न्यूज़ आ रहा है, तो उसी में एक कार बेल्ट जो है सीट बेल्ट अलार्म लगाना अनिवार्य हो गया है। केंद्रीय जो सड़क परिवहन और राज्य मंत्रालय ने पिछली सीट पर जो बैठी सवारी है के लिए बेल्ट अनिवार्य कर दिया है, प्रयोग लागू करना अरे बहुत ज़रूरी था, क्योंकि भारत में देखिए आगे जो सीटर होता है उसी में आपको कार में दिया गया है व्यवस्था सीट का, जो पीछे का सीटर होता है उसको सीट बेल्ट की व्यवस्था बहुत से कारों में नहीं, हालांकि उन्नत जो कार होते हैं उसमें दी जाती है, पर नॉर्मल जो पाँच से सात दस लाख की गाड़ियाँ होती है उसमें देखेंगे आप, उसमें पीछे में सीट बेल्ट अमूमन नहीं देखने को मिलता। और बहुत ज़रूरी होता है, जो साइरस मिस्त्री का जो दुर्घटना हुआ वो पीछे सीट बेल्ट न लगे होने के कारण, लगाने के कारण हुआ था। तो आप भी यह चीज़ समझ सकते हैं और रोड सेफ्टी के संदर्भ में यह करना बहुत ज़रूरी है। और यह तीन स्तर पर अलार्मिंग होगा। पहला तीन स्तर क्या है, पहले में आप लोग देखिए अलार्म बजेगा। तीन, पहला होगा कि वाहन इंजन चालू होने पर वीडियो वार्निंग आएगी। दूसरा, बिना बेल्ट गाड़ी चलने पर ऑडियो और वीडियो वार्निंग होगी। और तीसरे स्तर पर दौरान किसी, किसी ने यदि बेल्ट खोली तो अलार्म बजता रहेगा। तो यह तीन प्रक्रिया अपनाएं जिससे लोग सजग होंगे, क्योंकि भारतीय लोग हैं, उनको ज़बरदस्ती भी कुछ चीज़ें बताई जाती है। देखिए यहाँ पर बात यहाँ ये है कि इतना रोड सेफ्टी के संदर्भ में आपको बातें बोली जाती है सरकार के द्वारा, संस्थाओं के द्वारा या बहुत से एनजीओ के द्वारा भी इस प्रकार के कार्य किए जाते हैं रोड सेफ्टी के संदर्भ में। फिर भी आम जो प्रवृत्ति है लोगों का ना, वहाँ पर क्या हो जाएगा अगर नहीं लगाऊंगा, तो ये सब जो कॉन्सेप्ट है ना, वो कहीं ना कहीं आपको इन प्रकार की घटनाओं को बढ़ावा देने के लिए अग्रसर करता है। और सबसे इम्पोर्टेंट है कि मौलिक अधिकार से अधिक मौलिक कर्तव्य जब तक प्रभावी नहीं होगा, लोग इसे समझ नहीं पाएंगे कि उनकी जिम्मेवारी क्या है स्वयं के प्रति, व्यक्तियों के प्रति, समाज के प्रति, राज्य के प्रति और देश के प्रति क्या जिम्मेवारी है, जवाबदेहिता है। देखिए, रोड सेफ्टी छोट बहुत किसी व्यक्ति विशेष के लिए बहुत छोटा विषय हो सकता है, पर यह छोटा विषय न होकर एक राष्ट्रीय स्तर का मुद्दा है। अगर इस प्रकार की घटनाएँ लगातार होती हैं तो हम राज्य के एसेट को खोते हैं। एसेट मतलब संपदा को खोते हैं। मनुष्य एक संपदा होता है किसी भी राज्य स्टेट के लिए, देश के लिए संपदा होता, और वे संपदा को हम खोते हैं जिसके अवसर लाभ देश को मिल सकता है, राज्य को मिल सकता है, उस अवसर को हम लोग खो जाते हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट है, देखिए कुछ चीज़ें कहाँ से शुरू होती है, कहाँ तक जाती है। तो जब व्यक्ति स्वयं को राज्य या देश का संपदा समझने लगेगा ना, तो ये सब चीज़ें ऑटोमेटिक बंद होने लगी। और सरकार इस दिशा में कार्य, सरकार को इस दिशा में कार्य करना चाहिए कि लोगों को अभिप्रेरित करने, करने की ज़रूरत है कि आप एक राज्य और देश की संपदा है, एक एसेट के रूप में आपका उपयोग किया जा सकता है, ताकि आपके जो आइडियोलॉजी है, आपके, आपके जो अंश हैं वो देश हित में कार्य कर सके, उसका कुछ यूज़फुल इवेंट निकाला जा सके। तो यह सबसे इम्पोर्टेंट है। जब तक लोग ये नहीं समझेंगे तो ये सब घटनाएँ आम चीज़ें रहेंगी लोगों के नज़र में। तो सरकार को इस दिशा में भी काम करना चाहिए। तो चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे। अभी नीचे आपको कवर आएगा PT Mains और इंटरव्यू ओरिएंट टॉपिक, तो अब तभी फिलहाल हम लोग आगे बढ़ते हैं। तब तक चैनल को ज़रूर आप लोग सब्सक्राइब कीजिए, जितने भी स्टूडेंट हैं जो हमें सुन रहे हैं हमारा सपोर्ट कीजिए, साथ ही साथ शेयर भी कीजिए। व्हाट्सएप स्टेटस को स्वयं का लगा सकते हैं, किसी भी लिंक का, मान लीजिए आज का वीडियो है उसको उस लिंक को ऐड कर, कर, कर सकते हैं व्हाट्सएप स्टेटस के तौर पर, ताकि जो आपके ग्रुप के लोग हैं वो भी देखें और इसे समझें। साथ ही साथ विभिन्न ग्रुप है वहाँ भी शेयर कर सकते हैं, टेलीग्राम व्हाट्सएप ग्रुप होते हैं। उसके बाद आप लाइक और कमेंट करना एकदम नहीं भूलिए इंटरनल मोटिवेशन के लिए, और जो भी दिए गए निर्देश उसका पालन कीजिए। और देखिए टेलीग्राम ग्रुप पर आप लोगों का डेली लगातार आ रहा है की नोट्स का, बहुत आप लोग इसके लिए प्रशंसनीय है। और आज से कल से ही आप लोगों को एक सीरीज स्टार्ट की गई है। कहने का मतलब है आप लोग जो मंथ में जो स्टूडेंट बेहतर प्रदर्शन करेगा यूट्यूब पर, ऐप पर और टेलीग्राम ग्रुप जो है वहाँ पर जो विभिन्न मटेरियल अपने प्रोवाइड कराएंगे, अर्थात जो भी की नोट्स बना के बेहतर तरीके से वहाँ शेयर करेगा, और लगातार जो मेहनत करेगा उसको month of student of month का अवार्ड दिया जाएगा, अर्थात मोटिवेशनल के लिए, ताकि और भी लोग उससे मोटिवेट हो सके। जो स्टूडेंट इस प्रकार से उनका थोड़ा कम पार्टिसिपेशन रहेगा तो उन्हें वीक ऑफ स्टूडेंट का दर्जा दिया जाएगा। तो इस तरह तीन सीरीज, दो सीरीज जारी किया गया जिसमें एक मंथ ऑफ स्टूडेंट रहेंगे और एक वीक में, और डे भी स्टार्ट जल्द से जल्द होगा ताकि चीज़ें हम लोग और भी बेहतर तरीके से कर सके। ये सब देखिए होता क्या, इससे हो, देखने में पहले दृष्टि में ये लगे इससे क्या होगा, इससे यह होता है कि प्रतिस्पर्धा बढ़ता है लोगों के बीच में, स्टूडेंट के बीच में सकारात्मक प्रतिस्पर्धा, ताकि लोग मोटिवेट हो सके, मैं भी अपने नाम को yukti ias के प्लेटफॉर्म पर ला सकूं, या जो भी आप जहां पढ़ रहे हैं वहां पर यह नया इनिशिएटिव शुरू किया गया yukti ias में। शायद इंडिया में ऐसा इनिशिएटिव अभी तक किसी ने लागू नहीं किया जो वीक में, मंथ में और डे में आपको स्टार्ट करके यह दे कि लड़ स्टूडेंट के प्रति वो जवाबदेह है, सभी पर नज़र उनकी है, प्रत्येक स्टूडेंट पर उनकी नज़र है। तो हम जितने बेहतर तरीके से उभर कर सामने आएंगे और भी हमारी गतिविधियां बढ़ेंगी। आप में इस प्रकार की प्रतिस्पर्धा भर दी जाएगी कि किसी भी टॉपिक पर आप में एक नज़रिया विकसित कर किया जा सके। तो आप भी पार्टिसिपेट कीजिए। सभी देखिए बोला जाता है की नोट्स आप लोग शेयर कीजिए, सभी लोग जितने भी ग्रुप में लोग मेंबर हैं की नोट्स शेयर कीजिए, आप शेयर कर सकते हैं ग्रुप पर भी, ऐप पर भी देखिए आप लोगों को प्रोवाइड कराया गया है आपके मैसेज बॉक्स में, आप वहाँ भी शेयर कर सकते हैं अपने, अ, फाइल अटैच करके। तो आप लोग जहाँ भी हो सुविधा आप भेज सकते हैं, हम लोग देखेंगे टीम हमारी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। जो भी लाभ दिया जा रहा है ना, सुविधाएं दी जा रही है, उसकी लाभ लेने की कोशिश कीजिए ताकि आने वाले समय में आप बेहतर एस्पिरेंट बने। देखिए फिर एक चीज़ें आर्थिक आरक्षण के संदर्भ में चर्चा चल रही लगातार, उसमें कुछ बातें की गई हैं, उसे आप लोग अपडेट कर लीजिएगा। हालांकि इस पर पहले न्यूज़ कवर किया जा चुका है आर्थिक, अ, आरक्षण के संदर्भ में। तो उसमें देखिए नया बात कल उभर कर सामने कुछ नई बात, जिसमें कोर्ट में आरक्षण के अधिकतम सीमा 50% सीमा का मतलब है कि बाकी 50% ओपन कैटेगरी के लिए मेरिट के आधार पर होगा। यह सरकार के द्वारा कल सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कल सरकार से सवाल पूछा गया, तो इसमें जवाब दिया गया है कि अगर उसमें से 10% आरक्षित कर दिया जाए तो क्या मेरिट के हिस्से में कटौती नहीं होगी, यह सवाल पूछा गया है। उसी में बातें उभर कर सामने इसको जवाब देने के लिए अवसर दिया, समय दिया गया है। तो इस पर देखिए यह भी एक डायग्राम आप लोग बना के रखिएगा कि यहाँ प्रश्न यहाँ से क्रिएट नहीं किया जा सकता है, किया जा सकता है इसमें क्रिएट क्या आरक्षण में आरक्षण देना क्या किसी व्यक्ति विशेष के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है, तो यह भी आपको प्रश्न क्रिएट किया जा सकता है। देखिए और जो बेंच इस पर काम कर रही है, उनका ज़रूर आप लोग याद रखिएगा। इस प्रकार के बेंच जो संवैधानिक पीठ बनते बन, बनते हैं तो उनके संदर्भ में भी प्रश्न PT स्तर पर आपको पूछा जा सकता है, तो आप लोग इसे ज़रूर कवर कीजिएगा। जैसे जस्टिस प्रधान न्यायाधीश जो हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, वो तो रहेंगे ही, U A Lalit, justice Dinesh Maheshwari, justice S Ravindra Bhat, Bela M, justice बेमा, Bela M Trivedi, justice J B Pardiwala की पांच संविधान पीठ ने इस मामले की सुनवाई कर रहा है। तो ये सब मामले आप लोग अपडेट करते रहिएगा। हालांकि इस पर पहले भी चर्चा किया जा चुका है, फिर भी आप लोगों के लिए यह बहुत ज़रूरी हो जाता है। देखिए, पुनः धर्मांतरण के मामले में कर्नाटक जो विधानसभा ने एक बिल पास कर दिया है और ये जल्द ही आपको कानून बन जाएगा राज्यपाल के सिग्नेचर के साथ ही। तो यह जीएस पेपर जो यूपीएससी का टू है उसके धर्मनिरपेक्षता संबंधित मुद्दों के टॉपिक को कवर करता है यह न्यूज़। और आपको पीसीएस स्तर के जो स्टूडेंट हैं, जो स्टेट पीसीएस के स्टूडेंट हैं, वो ये टॉपिक अपने जीएस पार्ट में सर्च कीजिएगा। अमूमन सबके जीएस पार्ट पेपर टू में होता है। पॉलिटी के सेक्शन में आप लोगों को देखने को मिल जाए, किसी में पॉलिटी वन पेपर में ही दे दिया गया है, किसी के स्टेट पीसीएस में। तो आप लोग अपने जीएस के टॉपिक के अनुसार इस न्यूज़ को कवर कीजिएगा। देखिए, इस पर पहले भी आप लोग से चर्चा किया जा चुका है धर्मनिरपेक्ष धर्मांतरण के संदर्भ में। आप लोग से अगस्त का वीडियो देखिएगा जाकर, प्लेलिस्ट में होगा, आप लोग उसमें कवर कर सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पर कुछ बातें की गई हैं, उसको हम लोग केवल वहाँ पर ऐड कर लीजिएगा आप लोग इस न्यूज़ को। जैसे कर्नाटक जो स्वतंत्रता के अधिकार कर्नाटक संरक्षण अधिनियम दिया गया है 2022 संरक्षण विधेयक, धर्म की स्वतंत्रता अधिकारों का कर्नाटक संरक्षण विधेयक 2022 जो 17 मई को 2022 को प्रभावी होगा। सॉरी, यहाँ 2022 लिख दिया है, 23 होगा। देखिए, पेपर भी कुछ एरर कर देता, मैंने देखा नहीं था, आप लोग को अंडरलाइन करके ग्रुप में शेयर भी कर दिया हूँ। देखिए, यहाँ लिखा हुआ 17 मई 2022 को प्रभावी होगा। तो इसके संदर्भ में अच्छा अच्छा सॉरी सॉरी सही है सही है, अध्यादेश जारी हुआ था। कुछ अपडेट देखिए होता है, मैं भी ह्यूमन एरर हूँ, मैं मुझे भी कुछ डॉट कभी-कभी हो जाते हैं, क्योंकि मैं कर्नाटक के बदले भी हरियाणा का मैं पढ़ रहा था कि आपको जो पिछला नोट दिया था उसके संदर्भ में और यूपी का उसी संदर्भ में मुझे याद था ये, क्योंकि अध्यादेश जारी हुआ था कर्नाटक में। जी चलिए, कोई बात नहीं, होता है कभी-कभी। देखिए, कर्नाटक में अध्यादेश पहले ही जारी हुआ था जो 17 मई 2022 को, उसी डेट बैक डेट पर आपको यह बिल, क्योंकि आप लोग जानते ही हैं कि जब अध्यादेश जारी होता है उसके बाद उसको विधानसभा राज्य के स्तर पर और लागू करना होता है, या जहाँ पर विधान परिषद होता है तो वहाँ दोनों जगह से पारित करना होता है। और साथ ही साथ केंद्र के स्तर पर अगर राष्ट्रपति कोई अध्यादेश जारी करते हैं तो उसे लोकसभा और राज्यसभा के दोनों पटल पर लाकर, संसद के पटल पर लाकर उसे अधिनियम बनाना होता है, नहीं तो वो अध्यादेश समाप्त हो जाता है। तो इसी संदर्भ में देखने को मिला है 17 मई 2022 के आंकड़े के जो अध्यादेश जारी किया गया था उसी के संदर्भ में यह संरक्षण विधेयक लाया गया है, जो आपको देखने को मिलेगा। इसमें कोई क्या क्या चीज़ें हैं तो वो आप लोग को इम्पोर्टेंट है, वो जानना बहुत ज़रूरी है। जैसे कपटपूर्ण तरीके से एक धर्म से दूसरे धर्म में अवैध धर्म परिवर्तन कराता है तो उसे पच्चीस हज़ार रुपये जुर्माना के साथ पाँच साल का जेल, और यूपी में आपको दस वर्ष का जेल है, ध्यान रखिएगा, जो आप लोगों को PT में पूछा जा सकता है कहीं भी। एससी एससी या एसटी का मन, मंत्रा धर्म मंत्रालय जो मंत्रालय कराने वाले को तीन से दस साल कैद और अधिकतम पचास हज़ार का जुर्माना। समान लोगों के लिए पच्चीस हज़ार, समान धर्म के लिए जैसे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई हो। और हिंदू में खासकर आपको हिंदू के बहुत से वर्ण और भी जातियां हैं, उसमें से अगर एसटी को आप लेके आते हैं, एसटी का धर्मांतरण करते हैं, एसटी एस सी का, तो आपको तीन से दस वर्ष की सज़ा कैद हो सकता है, अधिकतम पचास हज़ार का जुर्माना लगाया जा सकता है। क्योंकि एससी एसटी को प्रोटेक्शन दिया गया है, उनको अलग अलग रेफरेंस के तहत दिया गया है। तो आपको इस पर मैंने कितनी बार चर्चा किया, आप लोग भी जानते होंगे। यह क्यों ज़रूरी है, यह सबसे इम्पोर्टेंट है। आप लोग देखिए, ये मन, जो धर्मांतरण से संबंधित या मंत्रांतरण से संबंधित जो बिल होते हैं क्यों ज़रूरी है। देखिए, चलन सा बन गया है देश में, देश में चलन सा बन गया है किसी भी वाद के संबंध में प्रतिवाद करने का। यह ज़रूरी नहीं है केवल मुस्लिम पक्ष के द्वारा ही किया जाता है, हिंदू पक्ष के द्वारा बहुत से ऐसे अवसर देखने को, ईसाई पक्ष के द्वारा भी ऐसे बहुत से अवसर देखने को मिले हैं जहाँ पर इस प्रकार के धर्म का मंत्रांतरण किया गया, धर्म का परिवर्तित कराने के लिए फोर्सेबल कार्य किया गया है। देखिए, कोई स्वेच्छा से किसी भी धर्म विशेष में जाता है उसके लिए विधि विधान है, वो स्वेच्छा से जा सकता है, उसे कोई संस्था, कोई संवैधानिक पद पर बैठे लोग या न्यायालय नहीं रोक सकता है। कोई स्वेच्छा से जाता है या फिर मामला तब फंसता है जब किसी मामले में यह देखा जाता है किसी प्रलोभन के द्वारा या किसी ज़बरदस्ती के द्वारा, जोर ज़बरदस्ती या सामूहिक दबाव के आधार पर या किसी राजनीतिक या बाहुबल के आधार पर किसी व्यक्ति विशेष का मंत्रांतरण किया जा रहा है, धर्म का परिवर्तन करवाया जा रहा है, तो मामला वहाँ फंसता है। यही इसी से संबंधित कानून होता है। हालांकि इसकी राजनीतिकरण की जाती है, इसे कोई छिपा नहीं छिपा नहीं जा सकता है, क्योंकि जब भी ऐसे मामले आते हैं इस पर राजनीतियाँ होती हैं और इसका पक्ष विपक्ष दोनों हावी होता है।
तो आपको वो सब मामले में नहीं जाना है। मामला यह आपको समझना है कि एस्पिरेंट के तौर पर क्या, क्या यह उचित है या क्या अनुचित है, अपने आधार पर इसका निर्णय लीजिए। इसके लिए आपको जो न्यायालय के वाद है उसके में जो निर्णय आए हैं उससे आप लोग इसका, उम, जस्टिफाई कर सकते हैं। फिर आपके बाद आपके पास एक साक्ष्य होना चाहिए किसी के संदर्भ, इसके संदर्भ में, अ, विरोध के संदर्भ में, तो आप अगर ऐसा करते हैं तो आपका आंसर बहुत बेहतर होगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं। देखिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण कदम सुप्रीम कोर्ट के द्वारा उठाया गया, जिसमें उसके जो फै-, वाद होते हैं, जो दलीलें चलती है सुप्रीम कोर्ट के चैम्बरों में, तो उससे देखिए लाइव स्ट्रीमिंग की जाएगी। अब 27 सितंबर से स्टार्ट हो जाएगा और इस पर मोहर लग चुकी है, सभी जज जो है अनुमति दे चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट के जो जज हैं वो ज़रूरी, क्योंकि उनकी सहमति सबसे इम्पोर्टेंट होता है। तो अब 27 सितंबर से आपको लाइव स्ट्रीमिंग देखने को मिले, मिलेगा किसी भी मुद्दे पर। जैसे अभी अगर मान लीजिए हिजाब के मामले में कोई मामला चल रहा है तो क्या वाद प्रतिवाद वहाँ हो रहा है, तो आप उसे स्ट्रीम के रूप में, जैसे हाई कोर्ट, बहुत से हाई कोर्ट ने ऐसी प्रक्रिया पहले ही जारी करी, जैसे पटना हाई कोर्ट ने एक यूट्यूब चैनल बनाया है, उसी प्रकार छत्तीसगढ़ हुआ, केरल हुआ, या तो फिर आपको एमपी हुआ, इस प्रकार के भी कार्य कर रहे हैं। देखिए इसमें आप बहुत सा फायदा होगा, जैसे गरीब कल्याणों के लिए जो सवर्णों का कोटा है, वो जो ई डब्ल्यू एस का मामला हो, अभी हाल, हाल में बहुत चर्चा हो रहा है, हिजाब प्रतिबंध, नागरिकता संशोधन अधिनियम से संबंधित विवाद वहाँ पर चल रहा है, जिरह हो रही है, तो 2018 सुप्रीम कोर्ट के फैसले अनुरूप लाइव स्ट्रीमिंग लाना चाहिए। 2018 में ही बात की गई थी, पर उसके लिए बहुत से इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने होते हैं, तो 2022 आ गया, दो वर्ष आप समझ सकते हैं, 2018 के बाद चार वर्ष की गतिविधि लग गई है। तो चीज़ें इस तरह आप लोगों को फ़ायदा होगा। और यह देखिए आपको प्रश्न यहाँ से क्रिएट किया जा सकता है। यह सूचना के अधिकार के तहत प्रत्येक नागरिक का मौलिक अधिकार है, साथ ही यह न्याय तक पहुँच के अधिकार को डेवलप करता है, यह जरिया है। तो यह सबसे इम्पोर्टेंट आप लोगों को समझने की ज़रूरत है। तो यहाँ से प्रश्न क्रिएट किया जा सकता है, इस प्रकार से आपको प्रश्न उभार कर दिया जा सकता है। चीज़ें आपको यहीं से पूछी जा सकती है। और नेक्स्ट है, देखिए यहाँ पर एक और भी चीज़ें हैं, आपको प्रश्न यहाँ से पूछा जा सकता है। मौलिक अधिकार और मीडिया स्वतंत्रता के संदर्भ में जीएस पेपर टू जो यूपीएससी का आता है, जीएस पेपर टू, उस टॉपिक को कवर करते हुए ये न्यूज़ आपको क्रिएट किया जा सकता है यहाँ से न्यूज़ से क्वेश्चन। और देखिए पीसीएस स्तर पर आपको इस टॉपिक को कवर कर लीजिएगा, कहाँ से प्रश्न कैरी ऑन हो रहा है, क्योंकि बार बार चीज़ें आप लोगों को मैं समझाता हूँ तो आप लोग बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। और यह चौदह अगस्त का भी न्यूज़ आप लोग देख सकते हैं, दैनिक जागरण न्यूज एनालिसिस, इससे रिलेटेड हेट स्पीच से रिलेटेड आपको कवर किया गया था।
अमूमन यहीं पर भड़काऊ भाषण या तो भड़काऊ भाषा की प्रयोग होता है, तो सारे हेट स्पीच के ही संदर्भ में इंगित होते हैं, उससे संदर्भित चीज़ों को देखने को मिलता है। तो आप लोग इस चीज़ को समझिएगा ताकि और भी इम्प्रूवमेंट आप लोग ला सके। 24 अगस्त 2022 का वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर बहुत विस्तृत तरीके से हेट स्पीच के संदर्भ में बातें की गई है। देखिए यहाँ पर जो शीर्ष अदालत ने जानना चाहा है कि सरकार मूक दर्शक क्यों बनी हुई है और क्या केंद्र सरकार का इरादा विधि आयोग की जो दो सौ सड़सठवीं रिपोर्ट है क्या उसको लागू सिफारिश के अनुसार कानून बनाने, बनाने का इरादा है भी या नहीं, इसके संदर्भ में प्रश्न किया है सुप्रीम कोर्ट। बहुत ही उम्दा प्रश्न है माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा सरकार से, क्योंकि इस प्रकार के जो मीडिया हाउसेज है उस पर प्रतिबंध लगाना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि देखिए TRP एक कॉन्सेप्ट है, उसके अधीन देखते हुए इनकी कोई सीमा नहीं रह गई अपनी भाषाओं के संदर्भ में। समाचार जो टीवी मीडिया है उनका तीन ही काम है, एक सम, सम, समाचार का अर्थात सूचनाओं का संग्रह करना, उसे लोगों तक पहुंचाना और उसको समाज का एक मार्गदर्शक के रूप में स्थापित करना। तीन ही काम है मीडिया का। ये तीनों काम छोड़कर बाकी सारा काम ये लोग कर रहे हैं, तो यह बहुत ज़रूरी हो जाता है। और विधि रिपोर्ट दो सौ सड़सठवीं विधि रिपोर्ट में यह बात भी की गई, उनसे संबंधित सूचनाओं का आदान प्रदान किया गया है। तो आप इस सब चीज़ों को समझिएगा ताकि एग्ज़ाम में आप लोग का उपयोगी हो सके। तो इसके संदर्भ में देखिए जस्टिस के एफ जोसेफ और जस्टिस हरि केशव राय पीठ की टीवी बहस के दौरान एंकर की भूमिका का उल्लेख करते हुए कहा कि यह एंकर की जिम्मेवारी है कि वह किसी मुद्दे पर चर्चा के दौरान भड़काऊ भाषण को रोक लगाए, पर अमूमन बहुत से कोई इस श्रेणी में आगे पीछे नहीं है, सभी अपने अपने स्तर पर अपनी गतिविधियां कर रहे हैं। मैं किन्हीं किन्हीं भी टीवी चैनल का नाम नहीं लूँगा, सभी आप लोग शाम को जब इवनिंग में कभी भी ट्वेंटी फोर आवर कभी भी आप टीवी चैनल खोलते न्यूज़ चैनल, मैं तो पिछले एक दो साल से न्यूज़ चैनल ही नहीं देख रहा हूँ, आप लोग विश्वास नहीं कीजिएगा, मुझे देखने में प्रिंट मीडिया पर ज़्यादा वर्क करता हूँ, उस पर न्यूज़ को कवर करता हूँ। चीज़ें यहाँ पर अपने अनुसार समझने, देखने और परखने का अवसर मिल जाता है। पर वहाँ पर आप देखते होंगे ज़्यादा से ज़्यादा होता मैं संसद टीवी देखता था पहले भी, अभी हाल हाल की मैं संसद टीवी छोड़ दिया हूँ क्योंकि मैं इसी पर ज़्यादा फोकस करके वर्क कर रहा हूँ। तो चीज़ें देखिए, समझने की बात है कि अगर कोई व्यक्ति विशेष को इतनी किसी मुद्दे पर, एक कहावत सुने होंगे ना, सौ झूठ को बार बार बोला जाए वो सच नज़र आने, सच जैसा नज़र आने लगता है, वही स्थितियाँ यहाँ पर हो। किसी मुद्दे पर इतना बढ़ा चढ़ा के चीज़ों को प्रस्तुत कर दिया जाता है, लोगों में बौद्धिक क्षमता समझने और उससे संबंधित निर्णय लेने की क्षमता का ह्रास कर दिया जाता है इन सोशल मीडिया के साथ साथ इन टीवी चैनलों के द्वारा। यह बहुत ही खतरनाक है। अभी असर इसका वर्तमान पीढ़ी पर धीरे धीरे नज़र आ रही है, क्योंकि किसी मुद्दे पर बिना ज्ञान देखे हुए, बिना बिना उस पर शोध किए हुए अपनी राय रखते हैं। यार ऐसा देखिए आजकल यूट्यूब चैनलों के द्वारा भी किया जा रहा है अपनी व्यूअरशिप व्यूअरशिप को बढ़ाने के लिए। बहुत ही खतरनाक स्थिति है। आपसे यहाँ से प्रश्न किया जा सकता है यूपीएससी के मेंस में और इंटरव्यू में, क्योंकि देखते होंगे किसी भी मुद्दे में वो C R C N C R का सॉरी सिटीजनशिप जो नागरिकता संशोधन अधिनियम किया गया था उस पर बात हो, किसान मुद्दा हो, या तो किसी धनांतरण का मुद्दा हो, या तो किसी प्रकार हिजाब मामला, हिजाब मामले में तो कुछ यूट्यूबर ने दिल्ली के कुछ पार्क में जाके अपने कुछ ऑडियंस को बुला लेता और वह भड़काऊ भाषण, भड़काऊ तरीके से उससे उससे बातें की जाती है। उसी तरह के टीवी चैनलों पर भी देखने को मिलता है और उन बौद्धिक आधार पर यह बात कर सकते हैं कि उनको कम और समय में अधिक बातें रखनी होती है, तो इसमें भड़काऊ भाषण ज़्यादा हावी हो जाता है और यह किसी न किसी रूप से देश के लिए अहित का रूप में काम करता है। लोगों के मानसिक क्षमता को सोचने और समझने की कमी कर देती है और कहीं ना कहीं यह प्रॉब्लम क्रिएट करता है। इसी टॉपिक के संदर्भ में चिंता सु-, सुप्रीम कोर्ट व्यक्त किए हैं और उससे संबंधित विधि आयोग पहले भी बात कर चुका है, तो आप लोग इसे ज़रूर कवर कीजिएगा। देखिए इससे रिलेटेड आप लोगों को हेट स्पीच क्या है पहले भी मैंने चर्चा किया, बस यहाँ पर कुछ इंगित कर दूंगा ताकि चीज़ें कोऑर्डिनेट कर सके। हेट स्पीच का अर्थ एक सार्वजनिक वक्तव्य या बात से होती है जो किसी व्यक्ति या किसी समूह, धर्म, मूल, लिंग, लैंगिक अभिन्यास के आधार पर या विरुद्ध घृणा को बढ़ावा देने या इसका हिंसा को प्रेरित करे। यह देखिए कैम्ब्रिज के डिक्शनरी में यह अभिव्यक्त, अभिव्यक्त, हेट स्पीच के संदर्भ में परिभाषा दिया गया, मैंने वहीं से इनपुट लिया है, तो आप लोग इसे देखिएगा। भारत में प्रेस स्वतंत्रता क्या है इसे आप लोग जानिए। पहले स्वतंत्रता क्या है, उसके बाद इस पर क्या प्रतिबंध अति आवश्यक है और TRP क्या होता है, कॉन्सेप्ट जिसके एवज में यह सब कामें होती हैं, तो यह आप लोगों को समझने की ज़रूरत है। तो भारत में प्रेस स्वतंत्रता क्या है, रमेश थापर बनाम राज्य मद्रास राज्य बनाम जो 1950 का वाद आया था, सर्वोच्च न्यायालय, माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि प्रेस की स्वतंत्रता सभी मौलिक जो सभी लोकतांत्रिक संगठनों की नींव है, तो इसलिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि चौथा स्तंभ हम प्रेस को मानते हैं या इस प्रकार मीडिया हाउसेस को मानते हैं, तो आप समझ सकते हैं तीन स्तंभ जो लोग हमारे लोकतंत्र का है, तो उसका एक स्तंभ, चौथा जो स्तंभ नया स्तंभ जोड़ा था 1950 में, यहीं से सृजित हुआ था। नेक्स्ट है उन्नीस सौ, जो अनुच्छेद 19 है के तहत मौलिक अधिकार दिया गया, जैसे भाषण और व्यक्ति की स्वतंत्रता की गारंटी देता है, जो कि भाषण की स्वतंत्रता आदि के संबंध में कुछ अधिकारों के संरक्षण से संबंधित है। तो आर्टिकल 19 भी इससे रिलेटेड है। और जब भी मौलिक अधिकार किसी विषय से टच होता है वहाँ पर मौलिक कर्तव्य भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसलिए तो आप लोग यह चीज़ें स्पष्ट रहिए, जब भी मौलिक अधिकार की बात किसी टॉपिक से रिलेटेड होगा, को रिलेटेड, तो मौलिक कर्तव्य की चर्चा करना जरूरी हो जाएगा। तो नीचे हम लोग बात करेंगे।
अब नोट याद रखिएगा, प्रेस स्वतंत्रता भारतीय कानून प्रक्रिया के द्वारा स्पष्ट रूप से संरक्षित नहीं है। हालांकि यह संविधान का अनुच्छेद उन्नीस ए वन वन ए का आपको संरक्षित के तहत संरक्षित किया गया है। यह प्रेस की स्वतंत्रता को आर्टिकल 19 का 1 उसका सब पार्ट ए, तो ध्यान रखिएगा। अब इस पर युक्तियुक्त प्रतिबंध क्या लगा सकता है? राज्य उस पर युक्तियुक्त प्रतिबंध लगा सकते हैं। राज्य कहने का मतलब आपको राज्य सरकारें और केंद्र सरकारें दोनों होती है। देखिए उन्नीस दो के तहत यह कुछ उपबंधों का सामना करना करता है, जैसे भारत की संप्रभुता अखंडता के संदर्भ में इस पर युक्तियुक्त प्रतिबंध लगाया, सुरक्षा राज्य की सुरक्षा के संदर्भ में, विदेशी राज्यों के मैत्रीपूर्ण संबंध के रूप में, सार्वजनिक व्यवस्था शालीनता के नैतिकता के संदर्भ में, या न्यायालय की अवमानना, मानहानि या किसी अपराध के उकसाने के संदर्भ में भी आपको युक्तियुक्त प्रतिबंध लगा सकती है। और देखिए आपको यूपीएससी के पेपर में आपको युक्तियुक्त प्रतिबंध पूछा गया था निवास के संदर्भ में। तो प्रश्न देखिए ऐसे ही पूछे जाते हैं, बस कोऑर्डिनेट करना होता है किस टॉपिक से प्रश्न पूछा जाता है। इसलिए प्रश्न वो क्रिएट किया गया था कि अनुच्छेद 370 के बाद स्थितियां बदली हैं, तो निवास के संदर्भ में बहुत सी चीज़ें उभर कर सामने आई थी। निवास, कोई व्यक्ति कहाँ निवास कर सकता है, तो आपको प्रश्न देखिए ऐसे ही। तो इस बार बहुत से प्रश्न आपको मौलिक अधिकार 19 के अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से उभर कर आया है, तो लगातार हेट स्पीच के संदर्भ में चर्चा हो रही है। तो अगले बार मान के चलिए 2023 के यूपीएससी मेंस में और प्लस स्टेट पीसीएस जो इस दौरान होगा 2022-23 में, उस सभी में इस टॉपिक से रिलेटेड मेंस में प्रश्न देखने को मिल सकता है। मैंने अभी भी गेस कर दिया है टॉपिक, तो इसे आप लोग जरूर ट्रिपल स्टार की श्रेणी में रख के इस टॉपिक को कवर कीजिएगा ताकि आने वाले समय में आप इसका लाभ ले सकें। मैं जो भी चीज़ें बोलता हूँ वह वह एक ईयर का कॉन्सेप्ट होता है। मैं आज ही किसी टॉपिक को गेस नहीं कर देता हूँ, उस पर लगातार एक दो महीने, तीन महीने, चार महीने अगर न्यूज़ रहता है तो वो समझिए वो आपके मेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ट्रिपल स्टार का क्वेश्चन है और वहाँ से किसी न किसी रूप में आपको यूपीएससी या पीसीएस प्रश्न क्रिएट कर सकता है। वो आप पर डिपेंड करता है वो प्रश्न की रूपरेखा आप किस रूप से अपने की नोट्स में शामिल करते हैं, किस व्यापक स्तर पर की नोट्स को इम्प्रूव करते हैं। इसलिए युक्ति आप लोगों को हमेशा बोलता है कि प्रैक्टिस कीजिए की नोट्स बनाने में। अगर जो रेगुलर जो अगस्त से जुड़े हैं, जो भी स्टूडेंट नए स्टूडेंट आए हैं अगस्त से, एक शशिकांत जी हैं, आप लोग उनका यूट्यूब पर कमेंट पढ़े होंगे, वो इस, इस बार यूपीएससी दे रहे हैं, यूपीएससी का मेंस दे रहे हैं, उनके द्वारा कमेंट किया गया। वो लगातार पिछले 21-22 से ही हमारे साथ जुड़े हुए हैं। उनका इस बार बहुत ही सहज स्थिति में मेंस के दौरान है, उनका जो परफॉर्मेंस है बहुत बेहतर है। अगर ईश्वर ने चाहा, अगर सफल होते हैं तो जल्द ही आप लोग के सामने वो इंटरव्यू हमारे साथ होंगे चीज़ों को समझाने के लिए। तो देखिए, अगर कोई स्टूडेंट इस प्रकार से काम कर रहा है तो आप भी करिए, आपका भी सिलेक्शन इस स्तर तक हो सकता है। उसके बाद आपकी पर्सनल जो इंटरफेयर होगा उसी आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। तो चीज़ें देखिए ऐसे ही आते हैं, ऐसे ही प्रश्न क्रिएट होता है, सभी चीज़ें आप लोगों को बताई जा चुकी है। बस है कि कौन स्टूडेंट कितना समझ रहा है इस चीज़ को कि हमें yukti IAS जो दे रहा है वो मेरे एग्ज़ाम ओरिएंट चीज़ों को कवर कर रहा है, मुझे टू दी पॉइंट चीज़ें बातें की जा रही है, एग्ज़ाम ओरिएंट चीज़ों को कवर करते हुए सारे व्यापक पहलुओं को भी समझा रहा है। जिस स्टूडेंट ने इस चीज़ को समझ लिया उसका सिलेक्शन बहुत ही नज़दीक होगा, इस चीज़ को समझिए। नहीं तो यूट्यूब पर बहुत सी चीज़ें हैं, मैं किसी के बारे में कोई बातें यहाँ नहीं कहूँगा, सभी ओपन है, प्लेटफॉर्म है, आप कहीं भी जा सकते हैं, कहीं भी पढ़ सकते हैं। अगर मेरे पास सौ स्टूडेंट है, मान के चलिए सौ में मैं फिफ्टी परसेंट भी अगर रिजल्ट कवर करता हूँ तो मैं उन लाखों करोड़ों जिनका व्यूअर है उनसे कहीं बेहतर हूँ। मैं ये स्पष्ट रूप से बोलता हूँ, मैं पर्सनली फोर्स करके भी आप लोगों को बोलता हूँ की नोट्स भेजिए। मैं नाराज़ भी आप लोगों से होता हूँ, नाराज़ भी होता हूँ कभी कभी, और मेरा हक भी है नाराज़ होना, क्योंकि मैं इतना मेहनत आप लोग के प्रति कर रहा हूँ कुछ भ्रामक भ्रांतियों को तोड़ने के लिए। तो आपका भी जवाब देता है, आपकी भी उत्तरदायी है कि मेरा साथ दीजिए इसी स्तर पर जाकर। आपको कोई भी क्यूरी होता है, मैं डायरेक्ट बात करता हूँ, टू वे कम्युनिकेशन। किसी का रात को बारह बजे आता है कॉल, किसी का दस बजे आता है, तो मैं डायरेक्ट रिस्पॉन्स देता हूँ, ताकि देखिए जो भी समस्या हो उसका समाधान तुरंत निकल सके। ऐसा नहीं कि अगर होता तो मैं इग्नोर भी कर सकता था ना, अगर किन्हीं का बारह बजे आया है कॉल मैसेज तो इग्नोर भी किया जा सकता, पर नहीं, उसकी गंभीरता को मैं समझता समझता हूँ, क्योंकि इससे पहले मैं जब तैयारी कर रहा था ऐसा कोई अवसर नहीं था किसी से समझने बुझने और किसी से अपनी समस्या का जो टू वे कम्युनिकेशन स्थापित करना। कोई टीचर हमें इस स्तर पर जाके इम्प्रूवमेंट नहीं देते थे, कोई सीनियर हमें नहीं देता था। मैं अपनी एक बात आप लोगों को शेयर करना चाहता हूँ यहाँ, ताकि आप लोग चीज़ें समझ सकें। मैं किसी एक सीनियर से जो यूपीएससी मेंस दे रहे थे उनसे बस यह पूछा, सर आपने क्या क्या अपने तैयारी के दौरान किया था, मुझे शॉर्ट फॉर्म में बता दीजिए। तो उन्होंने बस बोला कि आपको बहुत सा किताब है, आप उसे पढ़ लीजिए। तो सोचिए, मैं जब तैयारी कर रहा हूँ, अभी मैं आया हूँ इस फील्ड में, अपनी तैयारी के दौरान जब स्टार्ट किया उस समय की बात कर रहा हूँ, तो मेरे आइडियोलॉजी में क्या आएगा, मैं थर्ड प्रोसेस में आएगा कि सर ने बोला है जब यूपीएससी मेंस लिख रहे हैं तो उनके पास बहुत ही ज्ञान बेहतर होगा। तो मैंने सारे किताब को खरीद लिया, जो भी लिस्ट बताया गया था लगभग सभी बुक जिसमें एनसीईआरटी है। विश्वास नहीं कीजिए, एनसीईआरटी का सभी सिक्स से लेकर ट्वेल्व तक का एनसीईआरटी मैंने अभी तक पचासों बार पढ़ चुका हूँ पहले उस उस अपने तैयारी के दौरान। साथ ही साथ ऑथेंटिक बुक जितने सभी टॉपिक के अलग अलग ऑथेंटिक बुक मैंने आपको कवर किया था। साथ ही योजना, कुरुक्षेत्र, भारत बुक एक आती है, आप लोग जानते होंगे, हर साल भारत बुक आती है, उसको मैं रेगुलर पढ़ता था। उसके बाद बहुत से संसद संसद के पहले तो राज्यसभा, लोकसभा टीवी आता था, तो उसे मैं रेगुलर वॉच करता था, ये सब चीज़ें करता था। तो मैंने लगातार और भी बहुत से सोर्स थे ऑथेंटिक सोर्स, जैसे मान लीजिए कोई किसी स्टेट गवर्नमेंट के जो यूनिवर्सिटी के राइटर होते टॉपिक विशेषज्ञ, उस पर भी मुझे राय दी गई थी कि उसको भी आप कवर कर सकते हैं किसी टॉपिक विशेष के लिए। तो जो खतरनाक स्थिति को पैदा कर दिया बाद में चीज़ें, मैं दो से एक से दो वर्ष बीत गया तब मैं चीज़ों को समझ जहाँ जाके तीन तीसरा या चौथा वर्ष मुझे यह समझ में आया कि इन सब किताबों की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर कोई स्टूडेंट केवल यूपीएससी के सिलेबस को, जो बातें मैं बोल रहा हूँ आप उस चीज़ को समझिएगा, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को रेगुलर वॉच करे और करंट अफेयर्स में न्यूज़ को, अगर वो हिंदू हो सकता है, द हिंदू हो सकता है, या दैनिक जागरण न्यूज एनालिसिस या कोई और पेपर भी, कोई एक पेपर रेगुलर वॉच करे तो आप बहुत हद तक यूपीएससी के करीब होंगे। बस उसमें आप एनसीईआरटी और ऑथेंटिक बुक है जो कवर कीजिए, इतना ही अगर रेगुलर कोई तीन सौ पैंसठ दिन करता है तो बहुत करीब होगा यूपीएससी के। और चीज़ें ऑथेंटिक बुक में स्पेशलाइजेशन नहीं लाना है, चीज़ें को मान लीजिए आपका औसत नंबर भी हर विषय में आ रहा है, आप सिलेक्शन, क्योंकि सिलेक्शन जो हो रहा है 58 पॉइंट प्रतिशत से लेकर 49 तक, हालांकि हाल के वर्षों में 51 प्रतिशत ही रहा है, तो लगातार यह 2011 के बाद की स्थिति है। तो आपको औसत स्टूडेंट के तौर पर टॉपर बनना है, तो इस चीज़ को समझिएगा। तो चीज़ें ज़्यादा क्रिएट मत कीजिए, हाइपर क्रिएट मत कीजिए अपने में, केवल जैसे जैसे आपको गाइड किया जाता है, जितना स्टेप बेबी स्टेप थ्योरी से एनसीईआरटी पहले ख़त्म कीजिए, उसका ऑथेंटिक बुक ख़त्म कीजिए, और इस बीच तीन सौ पैंसठ दिन आप लोगों को न्यूज़, जो दैनिक न्यूज़ एनालिसिस कराया जा रहा है वो करते रहिए, की नोट्स उसका सब का बनाते रहिए, साथ में एक योजना कवर कर सकते हैं, और ऑथेंटिक जो साइट है पीआईबी, पीआईबी को केवल कवर कर सकते हैं। बस इतना ही आप लोग को करना है। डाटा सोर्स जो और भी होते हैं उसको मॉडिफाई करके हर जगह यूज़ कर लिया जाता है, तो चीज़ें और भी व्यापक हाइपर करने की जरूरत है, बस इतना ही करते रहिए, चीज़ें स्पष्ट रूप से आपके फेवर में होगी। चलिए हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं, भारतीय प्रेस परिषद PCI की भूमिका क्या है इस संदर्भ में।
तो भारतीय प्रेस जो परिषद अधिनियम 1978 के तहत एक स्थापित एक नियामक संस्था है। जितने भी इससे संबंधित कार्य और गतिविधि है, नियम है, उसको मॉडरेटिंग करना, उसके संदर्भ में जो भी प्रतिबंध लगाना है, कौन से चीज़ें स्पष्ट होंगी, उसका निर्णय प्रे भारतीय प्रेस परिषद के द्वारा ही, PCI के द्वारा ही लिया जाता है। तो ध्यान रखिएगा, एक नियामक संस्था है। इसका उद्देश्य प्रेस की स्वतंत्रता को बनाए रखना, भारत में समाचार पत्रों और समाचार एजेंसियों के मानकों को बनाए रखना और सुधारना है। मानक जो तय किए गए हैं उसको बनाना, उसे सुधार लाना उसमें, इसका मुख्य उद्देश्य है प्रेस स्वतंत्रता परिषद का। अब यहाँ पर देखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए, प्रेस की स्वतंत्रता के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिशा और दशा क्या है। तो हर साल आपको प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक निकाला जाता है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक, जिसमें 2021 के रेटिंग में भारत 180 देशों में 142वें स्थान पर था। समझ सकते हैं कितनी खराब स्थिति, 142 केवल शीर्ष और आपको 40 देश भारत से नीचे है, बाकी चीज़ें आपको समझ सकते हैं हमसे 141 देश आगे हैं, जिसमें वो देश भी आगे हैं जो हमसे बहुत मात्रा में छोटे हैं, संसाधन में छोटे हैं, फिर भी वो आगे हैं क्योंकि वो इस प्रकार की मानक थ्योरी को अपनाते हैं जिससे लोगों में समान, समानता विकसित हो, लोगों के लोकतांत्रिक मान्यताओं को स्पष्ट किया जा सके और लोगों को बोलने के लिए अवसर दिया जाए। तो इसके संदर्भ में चीज़ें हम लोग देखिए, हम लोग का इस मामले में आंकड़ा इसलिए कमज़ोर होता है ना, मैं स्पष्टली ये बात बोलूँ, क्लियर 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 क्रिस्टली बात बोलूँ तो अगर हम लोग धार्मिक स्वतंत्र धार्मिक स्वतंत्रता को तहजीब कम देने लगे ना, जहाँ मौलिक अधिकार को अधिक मान्यता देने लगे तो इसमें रैंकिंग हमारा देखिए टॉप टेन में आने लगेगा। समस्या सबसे ज़्यादा हमारे यही है और इसी मुद्दे पर हम लोग हमेशा मार खा जाते हैं कि हम लोग का मामला अगर दस मामला है ना किसी न्यायालय में, दस मामला अगर न्यायालय में गया है, उसमें सात से आठ धार्मिक पक्षों के आधार पर ही वाद गए होंगे न्यायालय में। तो समझ सकते हैं यही सबसे बड़ा कारण है। वो सभी पक्षों के धार्मिक न्यायालय हो सकते हैं, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, सभी के मामले यहाँ मैं बात कर रहा हूँ, किसी खास एक का नहीं। अगर धार्मिक वाद कम हो जाए तो हमारी स्वतंत्रता, जो प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक है, वो कहीं बेहतर हो जाएगा। देखिए, इसी से रिलेटेड चीज़ें स्पष्ट होती है। अगर धार्मिक आधार पर जो वाद जाते हैं उससे आपको क्रिएट होता है प्रेस की स्वतंत्रता भी, क्योंकि किसी शासन प्रशासन को अगर लग जाता है कि हमारे खिलाफ बोला जा रहा है तो उस पर एवज लगाता है। और धार्मिक आधार पर बहुत जगह आपको हाल की घटना में जैसे जम्मू कश्मीर, दिल्ली में और भी क्षेत्रों में विवाद उत्पन्न हुए, जिसके बाद वहाँ पर बोलने की आज़ादी को कुछ दिनों तक रोक लगाया गया। अर्थात बोलने की आज़ादी कहने का मतलब मीडिया मीडिया को उसके ब्रॉडकास्टिंग पर रोक लगाया गया, यूट्यूब चैनलों को बंद प्रतिबंधित किया गया, या जो आपको सूचना प्रौद्योगिकी के लिए जो साधन है उसको रोक लगाई गई। तो जाके ये प्रेस स्वतंत्रता के ही संदर्भ में आपको इंगित होता, सभी एक दूसरे से कोऑर्डिनेट है। तो देखिए चीज़ें धार्मिक आधार पर जब चीज़ें मॉडरेट होने लगती है तो इस प्रकार की जो रैंकिंग होती है कहीं ना कहीं ख़राब हुई होगी। तो इसमें आप लोग सभी लोग जानते हैं किस रूप से ये स्पष्ट होता है। देखिए पेरिस में स्थित रिपोर्टर्स विथ बॉर्डर्स जो है आर डब्ल्यू बी वार्षिक रूप से विश्व प्रेस प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक को जारी करता है, प्रकाशित करता है। तो ये रिपोर्ट इस संस्था का नाम याद रखिएगा, ये पेरिस में फ्रांस में है, तो इसे आप लोग याद रखिए, PT में पूछता है। देखिए विश्व जो प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक है विश्व के 180 देशों के मीडिया के लिए उपलब्ध स्वतंत्रता के स्तर का मूल्यांकन करने के सरकारों की अधिकारियों की स्वतंत्रता के खिलाफ उनकी नीति प्रेस की स्वतंत्रता के बारे में जागरूकता बनाता है या जागरूकता उत्पन्न करता है। तो सरकार किस प्रकार की नीति बना रही है, मीडिया की भूमिका क्या है, मीडिया पर कितने प्रतिबंध लगे हैं मीडिया हाउसों हाउसेस पर। यह प्रिंट मीडिया भी हो सकता है, प्रिंट मीडिया, आपको टीवी मीडिया और साथ ही साथ आपको यूट्यूब चैनल, सभी पर <clears throat> पहलुओं पर बात करते हुए आगे की जाती है। जब इतनी बात हो गई तो क्या केवल एक तरफा ही आप लोग चीज़ों को समझिएगा कि मीडिया पर ही प्रतिबंध, उसकी स्वतंत्रता है, उसकी कुछ जवाबदेहिता है या नहीं? जो इस प्रकार के भड़काऊ भाषण देते हैं तो मीडिया एंकरों की जवाबदेहिता कहाँ से तय होगी? तो कोड ऑफ एथिक्स के आयाम क्या है मीडिया हाउसेस के लिए, तो वो आप लोग जानिए। यह सबसे इम्पोर्टेंट है। प्रश्न इंटरव्यू में आपको यहीं से पूछेगा कि जवाबदेहिता क्या है इनकी, मीडिया हाउसेस की या प्रेस की, जो प्रिंट प्रेस होती है उनकी क्या जवाबदेहिता है। तो देखिए भारत में पत्रकारों के लिए व्यापक एवं कठोर आचार संहिता तैयार करना न तो संभव है न ही विवेकपूर्ण है। हम किसी प्रकार के कठोर कोड ऑफ एथिक्स को लागू नहीं कर सकते। चीज़ें जब हम मौलिक कर्तव्य के संदर्भ में समझने लगेंगे तो स्वयं हम जवाबदेह बनने लगते हैं। तो ये चीज़ मैं हर बार बोलता हूँ कि मौलिक अधिकार से अधिक मौलिक कर्तव्य जवाबदेह होने चाहिए, क्योंकि सॉरी तबीयत थोड़ा वीक है इसलिए। कोड ऑफ कंडक्ट कितना भी बृहत क्यों ना हो, लेकिन इसमें सभी नैतिक अधिकारों को सम्मिलित नहीं किया जा सकता है। मान लीजिए हमें कैसे बैठना है, कैसे भाषा का उपयोग करना है, कैसे किसी विषय को लेकर हम समाज के सामने किस नज़रिए से जाते हैं, ये किसी नियम और विधि के तहत शामिल नहीं किया जा सकता। वो व्यक्ति और विशेष पर डिपेंड करता है, वो चीज़ों को किस रूप से देखता है, वो पॉजिटिव वे से देखता है या नेगेटिव वे से देखता है। किसी व्यक्ति विशेष में अगर यह ठान ले कि मुझे देश हित में काम करना है, देश हित राज्य हित के लिए काम करना, समाज हित के लिए काम करना, उसको आप कितना भी दबाव डाल लीजिए वो अपनी भाषाओं में अश्लीलता नहीं लाएगा, भाषाओं की जो स्तर उसे कभी कम नहीं करेगा। पर किसी में यह हो जाए कि मुझे केवल अपने हितों के लिए ही बात करना है, तो आप उसे कितना भी विधि कानून के तहत क्यों नहीं ला ले, वो किसी भी स्तर पर जाकर अपनी गतिविधि को करेगा ही। तो यह नैतिक जवाबदारी का विषय हो जाता है, तो याद रखिएगा। समाज समय के साथ साथ बदलता रहता है, इसलिए कठोर नियम या दिशा जो निर्देश है करना निरर्थक प्रयास साबित होगा। फिर भी हमें पत्रकारों और मीडिया में के कामकाज को विनियमित करने के लिए आचार संहिता के रूप में कुछ दिशा निर्देश या नियम की आवश्यकता महसूस होती रही है और होती भी रहेगी, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने ये बात बोली है। तो पत्रकारों के उनके काम के मार्गदर्शन के लिए समय समय पर अनेक कोड तैयार किए गए, जैसे वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में, याद रखिएगा, वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में आयोजित अखिल भारतीय समाचार पत्र संपादकों का एक सम्मेलन हुआ था, उसमें एक आचार संहिता तैयार की गई थी। उसके अनुसार कुछ बताए गए थे कदम, जो मैं बातें आपको बोला किस रूप से आपको काम करना है। वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में स्कॉट होम में आयोजित एक संगोष्ठी में प्रेस मीडिया के दिशा के लिए अनेक अंतर्राष्ट्रीय आचार संहिताओं का मसौदा तैयार किया गया। तो आप लोग याद रखिएगा उन्नीस सौ अड़सठ और एक इक्यानवे, दो अड़सठ भारत के लिए और उन्नीस सौ इक्यानवे विश्व के सभी पत्रकार मीडिया, विश्व के जो पत्रकार मीडिया हैं, जो प्रेस मीडिया है, सभी से यह अपेक्षा की गई थी कम से कम वो न्यूनतम आचार संहिता को अपने कार्यकरण में लागू करे, तो यह भी जरूरी है। नेक्स्ट है सूचना प्रौद्योगिकी के संसदीय स्थायी समिति जो दो हज़ार तेरह में दी गई रिपोर्ट के अनुसार यह पाया गया कि मीडिया पेड न्यूज़ के खतरे को लेकर चुप था। अर्थात देखिए, पेड न्यूज़ होता है जो किसी खास मुद्दे को बढ़ाना कब है, मुद्दे को घटाना कब है, उसके लिए किसी खास घरानों से, औद्योगिक घरानों से पैसे लिए जाए, किसी खास लोगों से पैसे लेके पेड आ जाए, उसके न्यूज़ को चलाने के लिए ऑफर करना, उससे संबंधित गतिविधियों में शामिल होना तो पेड न्यूज़ कहलाता है। तो इसलिए प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया दोनों को नियंत्रित और निर्देशित करने के लिए वैधानिक निकाय गठन करने का आह्वान किया। और इसी के संदर्भ में भी बातें स्पष्ट होती है, आपको विधि आयोग की रिपोर्ट इस पर आ चुकी है, तो इस पर विनियामक कठोर कदम उठाने चाहिए, वैधानिक नियामक गठन जो इस प्रकार के पेड न्यूज़, TRP थ्योरी को मॉडर्न को निर्देशित कर सके, उस पर काम कर सके। नेक्स्ट है राज्यसभा में पत्रकारों और मीडिया के लिए मीडिया के लिए सामाजिक नैतिक जिम्मेदारी के रूप में एक संसदीय संहिता उन्नीस सौ छिहत्तर को अपनाया गया था। हालांकि प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया कठोर नियमों के खिलाफ है, इसलिए समय समय पर दिशा निर्देश तैयार किए जाते हैं। ऐसा नहीं जो संहिता लागू की गई थी जो उसको सिरे से खारिज कर दिया था, उसके कुछ पॉइंट को खारिज किया गया था प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया के द्वारा, और वो बोला क्या, आपको स्वयं के निर्धारण पर ही आपको स्पष्ट किया किया जाएगा कि कितना कोड ऑफ एथिक्स होगा, कोड ऑफ एथिक्स संहिता संहिता कितना होना चाहिए मीडिया के क्षेत्र में। अब समस्या कहाँ हो जाती, कब हो जाती, यह आपको समझ, सभी चीज़ें आप लोग समझ गए होंगे। हेट स्पीच क्या है, समस्या कहाँ है। अब समस्या समझिए, समस्या इससे इंगित कहाँ होता है। जब मीडिया, एक सेकेंड, एक घंटा का हो गया होगा वीडियो, मुझे लग रहा है बावन मिनट देखिए हो गया है, कोई बात नहीं है, होता है चीज़ें, एक बार समझ लीजिए, जीवन भर काम देगी जब तक आप तैयारी कर रहे हैं। अब इससे रिलेटेड कभी भी की नोट्स अपडेट करते रहना आप लोग को, और कुछ नहीं करना है। जब मीडिया टेलीविज़न रेटिंग पॉइंट, जिसे TRP कहा जाता है शॉर्ट फॉर्म में, आधारित पत्रकारिता करने लगे और जनहित मुद्दों मुद्दों को नज़रअंदाज करते हुए खबरों को सनसनीखेज बनाकर प्रस्तुत करे, तब जाके समस्या उत्पन्न हो जाती है। और यही समस्या माननीय न्यायालय के द्वारा उभारे उभारी गई है। क्या इस प्रकार के भड़काऊ भाषण सही है? इसके संदर्भ में सरकार कुछ दिशा निर्देश काम करे, तो ये आप लोगों को समझने की जरूरत है। जो TRP आधारित, हमें TRP हर हर एक स्तर पर, हर जो TRP थ्योरी है उसके आधार पर मुझे रेटिंग सर्वोच्च मिले और मेरा चैनल विकसित हो, हमारे चैनल मीडिया जो है वो मीडिया हाउसेज विकसित हो और उसे और भी इन प्रकार जो गतिविधि है उसे किया जा सके। और जनहित मुद्दा उसमें गौण हो जाता है। जैसे जनहित मुद्दा क्या है, गरीबी है, भुखमरी है, बेरोज़गारी है, बेरोज़गारी है, रोज़गार के साधन है, विकास के अन्य मानक है, सशक्तिकरण के अन्य मानक है। ये सब जो जनहित के मुद्दे हैं वो कहीं ना कहीं गौण हो जाते हैं। किसी एक खास भी, अभी देखिए गोदी मीडिया कॉन्सेप्ट चल रहा है, देखिए मैं इसका विरोध करता हूँ किस रूप में, या मैं पूर्णतः इसे गोदी मीडिया भी नहीं कहूँगा, ना पूर्णतः विपक्ष का मीडिया कहूँगा। देखिए कोई व्यक्ति विशेष को लगता है कि कोई खास व्यक्ति विशेष के प्रभाव में आके काम कर रहा है तो यह बहुत गलत नज़रिया है। क्यों? और कोई इसी कोई एक विशेष बात व्यक्ति को यह लगता है कि मैं स्वतंत्र होकर काम कर रहा हूँ, ये भी बहुत गलत नज़रिया है। वो पूरी तरह संस्थाओं को नहीं चला सकते, न ये पूरी तरह संस्थाओं को चला सकते हैं। कब जब भी शासन प्रशासन में जो रहती है सरकार, वो राज्य के स्तर पर हो या केंद्र के स्तर पर है, वो कोई मीडिया हाउस उनके सपोर्ट में होता है, कोई मीडिया हाउस उनके विरोध में रहता है। ऐसा नहीं कि जब कांग्रेस की सरकार थी या जनता दल की सरकार थी उस समय मीडिया हाउसेज सरकार के संदर्भ में बातें नहीं करती थी, करती थी, पर वर्तमान में TRP जो कॉन्सेप्ट आया ना, उसमें आपको स्पष्ट रूप से देखने को मिल जाता है कोई जो चैनल है वो किसी खास पार्टी के संदर्भ में बातें कर रही है। ऐसा नहीं उसकी मंशा होती है कि नहीं मुझे खास किसी पार्टी, उन चैनलों पर भी बहुत से ऐसे मुद्दे आपको देखने को मिल जाएंगे जो जनहित के मुद्दे वहाँ पर उठाए जाते हैं, पर एग्रेसिव जो एग्रेसिव मोड जो होता है आपको कहीं ना कहीं इस और इंगित करता है गोदी मीडिया है। ऐसा कुछ नहीं है, ये बस भ्रामक शब्द है कि गोदी मीडिया को बढ़ावा दिया जा रहा है, कोई हर घराने गोदी मीडिया हो गई है। देखिए कोई भी सरकार है वो मॉडरेट करती है और ये सभी विश्व के सभी देशों में होता है, ऐसा नहीं कि भारत में ही केवल हो रहा है, केवल भारत में ही ऐसी असर देखने को मिल रही है। हाँ, अगर TRP थ्योरी सभी जगह भारत में जो प्रवृत्ति है उस तरह लागू हो जाए तो वहाँ भी आपको स्पष्ट रूप से पता चलेगा कंजर्वेटिव पार्टी मीडिया हो गई है, या तो रिप्रेजेंटेटिव पार्टी जो है उनके संदर्भ में, या विश्व में कोई और पार्टियां हैं उसके संदर्भ में देखने को मिल जाएगी। पर और सब देशों में जो भारत में प्रवृत्ति है ना TRP थ्योरी जो है, वो अन्य देशों में वहाँ पे TRP थ्योरी है, पर भारत के जैसे TRP थ्योरी नहीं है। क्योंकि देखिए भारत में लोगों को मस्त TRP क्यों सक्सेस हो जाता है, इसलिए सक्सेस हो जाता है ना कि भारत के लोग उसे पसंद कर रहे हैं, तो यह सबसे इम्पोर्टेंट है। लोग पसंद ही कर रहे हैं मसाला को, तो कोई भी चैनल रहेगा तो क्या करेगा, यही करता है, क्योंकि सभी को अर्थ इकोनॉमी अपना पैसा बनाना है। इसलिए सबसे इम्पोर्टेंट है ये चीज़ समझने की कि, कि हमें इस इन सब चीज़ों में तालमेल स्थापित करना है। हम किसी मीडिया हाउस को एक तरी एक तरीके से एक तरफा यह नहीं बोल सकते हैं कि आप गोदी मीडिया हो गए, या किसी एक खास मीडिया को यह भी नहीं बोल सकते कि आप मोदी विरोधी हैं या तो इस प्रकार के विरोधी हैं, सरकार विरोधी कार्य कर रहे हैं। बात यहाँ TRP के लेकर समस्या उत्पन्न हो जाती है, तो TRP समझना सबसे इम्पोर्टेंट है। TRP यह दर्शाता है कि सामाजिक आर्थिक श्रेणी में कितने लोग किसी विशेष अवधि के दौरान कितने चैनलों या प्रोग्राम को देखते हैं, या धारावाहिक जो होता है टीवी सीरियल होते हैं उसके संदर्भ में भी TRP आता है, तो आप समझ सकते हैं। तो सामाजिक आर्थिक विशेष श्रेणी जो होता है उसके संदर्भ में यह देखिए समावधि एक घंटे का भी हो सकता है, एक दिन का भी हो सकता है, एक सप्ताह का भी TRP फॉर्मेट किया जाता है, TRP का आंकड़ा दिया जाता है। और देखिए एक मिनट की समयावधि की भारत एक मिनट की समयावधि के अंतर्राष्ट्रीय मानक का पालन करता है और TRP से संबंधित डेटा आमतौर पर प्रत्येक सप्ताह के सार्वजनिक किया जाता है, तो यह भी आपको समझने की ज़रूरत है। और TRP एक ऐसा उपकरण या टूल है जो जिसके द्वारा यह पता लगाया कि टीवी में कौन सा प्रोग्राम या चैनल सबसे ज़्यादा देखा जा रहा है। तो यहाँ लोगों से जुड़ा हुआ यह मामला हो जाता है, लोगों को यह पसंद आ रहा है तो, तो चैनलों के बाद में भी यह, यह समस्या उत्पन्न हो जाती है कि जब किसी मुद्दे, मान लीजिए धार्मिक मुद्दे आ रहे हैं, एक सेकंड में समझा देता हूँ, चीज़ें समझ जाइएगा। देखिए टीवी चैनल है जिस पर चार न्यूज आ रहा है, ठीक ना, ए बी सी और एक डी। ए में आपको धार्मिक मामले से संबंधित न्यूज को कवर किया जा रहा है, बी में आपको रोजगार से संबंधित मुद्दे दिए जा रहे हैं, सी में गरीबी से संबंधित मुद्दे दिए जा रहे हैं और डी में आपको मनोरंजन से संबंधित न्यूज को कवर किया जा रहा है। अब देखिए लोग पसंद किसको कर रहे हैं, लोग पसंद ए को कर रहे हैं, लोग पसंद डी को कर रहे हैं या बी को कर रहे हैं या सी को कर रहे हैं। अब चैनल के बाद समस्या आ जा रही थी, जिसके पास अधिक व्यूअर आएगा, जिस A B C D concept में, तो आपको वही दिखाना उसकी मजबूरी हो जाती है, क्योंकि उसको आय वहीं से हो जाता है। तो धार्मिक मुद्दों पर अगर अधिक व्यू आ रहा है, TRP आ रहा है, तो उसे वो दिखाना उसकी मजबूरी हो जाती है, उसको प्राथमिकता देता है। मनोरंजन के संदर्भ में अगर TRP ज़्यादा है तो मनोरंजन, बहुत से मनोरंजन हो गया, मान लीजिए किसी के साथ अफेयर का हो गया, बॉलीवुड का हो गया, या इस प्रकार के कोई क्लिप के संदर्भ में आ गया तो आपको वो दिखाएगा। गरीबी के संदर्भ में रोज़गार के संदर्भ में। तो ये सब देखिए, लोग इसे सुनना पसंद, व्यवहारिक रूप पर बोलना पसंद करते, कहते सैद्धांतिक रूप में बोलना चाहते हैं कि गरीबी और बेरोजगारी हमारे देश में बहुत बड़ी है, पर व्यवहारिक स्तर पर इसका समाधान ही ढूंढना नहीं चाहते, तो लोग इसे देखना ही पसंद नहीं कर सकते करते हैं। हज़ार लोग हैं, हज़ार लोग हैं तो उसमें से मात्र दस लोग गरीबी बेरोजगारी पर देखना पसंद करते हैं, बाल बल्कि नौ सौ नब्बे लोग आपको या तो धार्मिक मामलों पर अपनी न्यूज़ चैनलों को ओपन करते हैं या तो फिर मनोरंजन के स्तर पर। तो यही सबसे बड़ी समस्या है चैनलों के पास भी कि उनके पास विकल्प नहीं रहना रहता है कि नहीं इन सब के अतिरिक्त भी कुछ किया जाए। आप सोच के देखिए, आपने मीडिया हाउस में बहुत बड़ी राशि लगाई है। मैं आपको उन्हीं उसी कंसेप्ट में समझाना चाहता हूँ। तो आप कितने रुपया, आप कितने दिनों तक घाटा सह के चीज़ों को करिएगा, आप मजबूरी हो जाइएगा। एक बेहतर उद्देश्य के लिए काम करना चाहते हैं तो आपको इसी दिशा दशा में काम करने के लिए अवसर, क्योंकि आप यूट्यूबर तो है नहीं जो केवल अकेले निकल लिए और अपनी चीज़ों को लेकर समाज के सामने लाने लगे। आपके पास पूरी टीम होती है, पूरी रिसर्च टीम होती है, हर स्टेट पर, हर देश में आपके पत्रकार होते हैं जो न्यूज़ को कवर करते हैं, तो बड़ी संसाधन यहाँ लगे रहते हैं, तो इनको वेतन भी तो देना है। तो यही समस्या देखने को मिलता है और एक तरफा हम कभी भी न्याय नहीं कर सकते। इसके दोनों पहलुओं को समझने की ज़रूरत है और चेक एंड बैलेंस थ्योरी के अपनाने चाहिए। अधिक भड़काऊ भाषण भी मीडिया नहीं लाए और जो संबंधित मुद्दे हैं वो भी ना छूटें। तो ये इसके बीच चेक एंड बैलेंस लाने की ज़रूरत है। और देखिए अब कैसे तय की जाती है TRP गणना, ये याद रखिए, ब्रॉडकास्ट ऑडियंस रिसर्च काउंसिल ने संपूर्ण भारत में पैंतालीस हज़ार से अधिक घरों में बारोमीटर स्थापित किया है, जिसके आधार पर घरों में न्यूज़ कंज्यूमर क्लासिफिकेशन सिस्टम को डेवलप किया गया है, एन सी सी एस। इसी के आधार पर गणना बारह श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है TRP को, और एक घर के प्रत्येक व्यक्ति एक अलग आईडी दिया गया है, प्रत्येक व्यक्ति को अलग आईडी दिया गया है और इसके पास बी ए आर सी के अवधि रिकॉर्ड करता है और उसी के आधार पर TRP चैनलों को दिया जाता है। तो यह भी एक, एक तरफा है, केवल देश भारत की 130 करोड़ अब तो और भी बढ़ रही है, एक अरब तीस करोड़ की जनसंख्या से भी अधिक हो गई है। तो मान लीजिए हम औसतन 50% लोगों के पास भी टीवी टेलीविज़न है, तो देखिए केवल हम चालीस हज़ार के आधार पर ही, उनके व्यू के आधार पर ही TRP को डेवलप करते हैं और लोगों को मॉडरेट करती है। यह भी एक समस्या है। या तो TRP को ही लेना है तो TRP को बृहद तरीके पर लीजिए, बृहद स्तर पर लीजिए, ताकि लोगों का व्यू और भी बेहतर रूप से आए और लोग चैनल इस रूप से भी काम करे। हो सकता है चालीस हज़ार जो पैंतालीस हज़ार लोग हैं केवल धार्मिक लोगों को ही, धार्मिक चैनलों को ही देखना चाहते हैं, धार्मिक विवाद को ही देखना चाहते हैं। हो सकता है ये पैंतालीस हज़ार लोग केवल गरीबी को ही देखना चाहते हैं। हो सकता है ये कोई पैंतालीस हज़ार लोग केवल आपको मनोरंजन के जो चैनल आते हैं, मनोरंजन के जो न्यूज़ आते हैं उसको ही देखना चाहता है। तो ये डिसाइड नहीं करता, ये संख्या जब तक बढ़ेगी नहीं तब तक TRP को और भी धरातल स्तर पर लागू नहीं किया जा सकता है। तो देखिए चीज़ें बहुत बृहद पैमाने पर सुधार की आवश्यकता है। और सरकार से यह आग्रह किया गया इस पर कुछ कार्य करे। तो देखिए आने वाले समय में इस पर बहुत से चीज़ें अपडेट होंगी और इस प्रकार के प्रश्न आपको एग्जाम में पूछने देखने को मिल सकता है। आर्टिकल 19 के संदर्भ में, युक्तियुक्त प्रतिबंध के संदर्भ में, या तो भूमिका के संदर्भ में, मीडिया हाउस की भूमिका के संदर्भ में। तो आपको यह ट्रिपल स्टार की श्रेणी में रखिएगा, यह प्रश्न आपको आने वाले मेंस में देखने को मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं। देखिए पीएम केयर्स फंड के लिए ट्रस्टी बने रतन टाटा, जो करिया मुंडा है, सांसद है, पूर्व सांसद, और केटी थॉमस, इनको बनाया गया है क्योंकि पीएम केयर्स फंड जो है वह एक ट्रस्टी के रूप में कार्य करता भी है। देखिए इसको आमंत्रित किया गया, ये सब सारे लोग गए हैं। साथ में ट्रस्टी में पीएम केयर्स फंड के सलाहकार बोर्ड में पूर्व नियंत्रक और महालेख परीक्षक जो राजीव महर्षि थे उनको, इंफोसिस फाउंडेशन के पूर्व चेयरमैन सुधा मूर्ति को, टी एच फॉर इंडिया के सह संस्थापक आनंद शाह को समेत प्रतिष्ठित शख्सियत को भी नाम नामित करने का निर्णय लिया गया। तो और भी लोग आएंगे। साथ ही साथ देखिए यह क्या है, पीएम जो केयर्स फंड है आपको एक पब्लिक चैरिटेबल ट्रस्ट है के तहत इसे पंजीकृत किया गया। पीएम मोदी जो थे उसमें पीएम केयर्स फंड के पदेन अध्यक्ष है, अर्थात प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होंगे, और राज रक्षा मंत्री, गृह मंत्री, वित्त मंत्री भारत सरकार के फंड के पदेन ट्रस्टी होते हैं। और वित्तीय वर्ष 2020-21 के पास यह पीएम केयर्स फंड कोष लगभग तीन गुना बढ़कर लगभग दस हज़ार नौ सौ नब्बे करोड़ इसमें जमा हुआ है, और जिसमें से आपको कोरोना वैक्सीन खुराक के लिए तेरह सौ करोड़ इसी फंड से दिया गया, और साथ ही साथ उनचालीस हज़ार छिहत्तर करोड़ खर्चा इस केयर से किया जा चुका है। तो यहाँ पर देखिए प्रश्न यहाँ ये उठता है कि जब प्रधानमंत्री ट्रस्ट बना हुआ है तो ये केयर फंड्स क्यों बनाया गया था। तो इसके लिए कुछ विवाद पहले भी उत्पन्न हुए थे, जिसमें आपको वीडियो केयर कवर किया गया, तो उस वीडियो का आपको देखिएगा। जो रिलीफ फंड होता है और इसमें के ट्रस्टी फंड में क्या अंतर वहाँ बताया गया था। नहीं तो कोशिश करूँगा एक स्लाइड आप लोगों को कवर कर दूँ, दे दूँ, ताकि आप लोग चीज़ें अभी वर्तमान जो लोग हैं वो समझ लें। तो चीज़ें पहले की है, और यह बहुत ज़रूरी है कि इस प्रकार जो ट्रस्टी है उसमें भारत के जो गण्यमान्य लोग हैं जो अपने क्षेत्र में वीरता हासिल किए हुए हैं, उनको इन सब ट्रस्टी में एक भूमिका अदा की, उनके एसेट के रूप में उपयोग किए, उनके विचारों को समाज के लिए उपयोगी किया जा सके, इसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण उम्दा कदम यह उठाया गया है। और इस प्रकार के राज्य सरकार अपने स्तर पर भी कर सकती है, करना भी चाहिए, ताकि राज्य के जो भी एसेट है उनका बेहतर उपयोग हो सके। नेक्स्ट हम लोग आगे बढ़ेंगे। अब लास्ट हो गया, वीडियो ज़्यादा नहीं है। देखिए जीएस पेपर टू के संदर्भ में यूपीएससी के भारतीय संविधान और अन्य संविधान के, अन्य देशों के लोकतांत्रिक जो संविधान है उसके बीच जो बेसिक अंतर है उसके संदर्भ में आपको प्रश्न पूछा जाता है। तो उसी में ब्रिटिश राजशाही और भारतीय लोकतंत्र के बीच क्या अंतर है इस लेख में स्पष्ट किया गया और बेहतर तरीके से स्पष्ट किया गया। इस अंडरलाइन को आप लोग अच्छे तरीके से कवर कर लीजिएगा, पॉइंट वहाँ से निकलेंगे और जो चीज़ें इस लेख को आप लोग पढ़िएगा और अपना की नोट्स बना लीजिएगा। बस मैं यहाँ कहूँगा कि भारतीय लोकतंत्र को उतनी मान्यता यूरोपीय लोकतंत्र के द्वारा नहीं दी जाती, इस लोक इस लेख में कहा गया है। वैसा बहुत से स्तर पर देखने को मिला है। जितनी मौलिक अधिकार भारतीय लोकतंत्र ने आज़ादी के साथ होते, आज़ाद होते ही दे दिया, उतना यूरोपीय कंट्री ने अपनी एक लंबी प्रक्रिया के दौरान दिया था, जिसमें महिला महिला सशक्तिकरण संदर्भ में जो आर्टिकल है, धार्मिक स्वतंत्रता के संदर्भ में जो आर्टिकल है, फिर मत देने के संदर्भ में जो आर्टिकल है, या लोगों को पार्टी पार्टी पिटिशन करने अर्थात सत्ता में आने के लिए जो भागीदारी सुनिश्चित करने के जो आर्टिकल दिए गए हैं, वो सब एक लंबी प्रक्रिया के बाद यूरोपियन कंट्रियों में आया है। या यहाँ तक कहें जो अमेरिका में जो लोकतंत्र की जननी मानी जाती है आधुनिक लोकतंत्र की, वहाँ भी एक लंबी प्रक्रिया के दौरान आए, पर भारत में शुरुआत से इन प्रक्रियाओं को अपनाया गया। या वज्जी संघ की बात की जाए जहाँ पर इस प्रकार के चीज़ें कॉन्सेप्ट थी उस, उस कालक्रम के अनुसार वर्तमान में आज़ादी के साथ ही हम लोग इन सब कॉन्सेप्ट को अपनाए, जो सुधारवादी कॉन्सेप्ट था उसे हम लोग अपनाए हैं। यह बहुत ही ज़रूरी है भारतीय लोकतंत्र के लिए और जो अन्य विश्व के देशों के साथ हमें अलग करता है और हमारी विरासत, हमारी संपदा को बेहतर तरीके से प्रस्तुत करता है। तो इस लेख में आप लोग इसे समझिएगा और इसके की नोट्स अंडरलाइन किए हुए उसको आप कवर कर लीजिएगा। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग चीज़ें इस रूप से समझ रहे होंगे। एक न्यूज़ नीचे है, देखिए इस न्यूज़ को आप लोग बस ये कवर कीजिएगा कि कौन से भारतीय अभी विश्व में अपने स्थान रखते हैं। जैसे फाल्गुनी नायर देश की सबसे अमीर महिला है। आपको PT ओरिएंट कवर करना, मैं आपको हमेशा बोलता हूँ भारत का आकलन गरीबी के आधार पर नहीं कीजिए केवल, इसके और भी तथ्य हैं। भारत एक विकसित राष्ट्र की श्रेणी में बन रहा है, तो इस प्रकार के लोग जो औद्योगिक घराने के लोग हैं उन्हें भी सम्मान के दृष्टि से देखने की ज़रूरत है। आप किसी भी व्यू से, किसी के व्यू में मत पड़िएगा, आप एक एस्पिरेंट है, आपके पास समान चेक एंड बैलेंस की नज़र होनी चाहिए, देश के लिए क्या सही है, देश के लिए क्या गलत है। अगर यह इकोनॉमी सेक्टर अगर डेवलप नहीं होगा तो भारत अर्न कैसे करेगा पैसा को। इनको सिरे से निकार नकारा भी नहीं जा नकारा भी नहीं जा सकता है कि इनकी भूमिका नगण्य मात्र है। यह देश का एक संपदा है, सोच के देखिए।
अडानी, मुकेश अंबानी या इस प्रकार से जो पूनावाला जी हैं या टाटा रतन टाटा हैं, अगर देश विदेश में पहले व्यक्ति होंगे सबसे अमीर, तो भारत में कितने इन्वेस्टर आएंगे सोच सकते हैं आप। इसका आकलन नहीं लगाया जा सकता है। जो चीज़ें बोलते हैं कि भारत, जो कुछ लोग ऐसे हैं भारत में राजनीति करते हैं जो इसको गलत नज़रिए से देखते हैं, पर वो जब अपने इस अपने स्तर के नेता अपने स्तर के औद्योगिक घरानों से मिलते तो वो सही है। पर देखिए यहाँ बात है कि अदानी रहे या तो मुकेश अंबानी रहे या तो रतन टाटा जी रहे या साइरस पूनावाला या तो नायर जी, अगर मान लीजिए महिला प्रथम महिला आ जाती विश्व में जो सबसे अमीर हो, तो आप इसकी कल्पना भी नहीं कर सकते विश्व जो इंडस्ट्री है वो भारत में कितने मॉडरेट तरीके से आएगी और कितना इन्वेस्टमेंट भारत में आएगा। अगर इनका सौ रुपया अगर मान के चलिए है, मान के चलिए मैं सौ रुपये का आकलन कर रहा हूँ के आधार पर विश्व में सबसे अमीर महिला बनती है, तो मान लीजिए इसका टेन टाइम गुना, कम से कम टेन टाइम गुना अधिक इन्वेस्ट भारत में आएगा। इसी प्रकार मान लीजिए भारत रतन जो अडानी जी हैं उनकी कुल संपदा लगभग दस लाख चौरानवे हज़ार नौ सौ करोड़ के आसपास जो आंकी गई है, इनकी आंकड़ा इसका दस गुना आप कम से कम लगा लीजिए, इसकी स्तर और भी बढ़ जाएगी। इनके आधार पर केवल इन्वेस्टमेंट आएगा, इनकी कंपनियों में आएगा, शेयर मार्केट में आएगा, तो चीज़ें सभी एक दूसरे से जुड़ी है। तो भारत जब सैंतालीस तक विकसित होने का लक्ष्य रखा है तो ये भी क्षेत्र विकसित होगा और भारत में हमें हर्ष होना चाहिए कोई एक भारतीय टॉप फाइव में आया है और जो दूसरी एलन मस्क के बाद दूसरा सबसे अमीर अमीर शख्स बना है, तो यह स्वागत योग्य कदम है। इस प्रकार के इनोवेटिव और भी डेवलप होंगे, लोग इस, इस तरफ झुकेंगे और ताकि देश में और भी इस प्रकार की गतिविधि हो और देश सशक्त बने। तो यह बहुत ही पॉजिटिव कॉन्सेप्ट लेकर आएगा। नेगेटिव शायद दो चार हो सकते हैं, मैं मानता हूं इसका नेगेटिव पक्ष होगा, बहुत से पक्ष भी नेगेटिव हो सकते हैं, पर जो इसका पॉजिटिव पक्ष है उसको अहम तरीके से समझने की ज़रूरत है। कितना औद्योगिक घराने हमारे यहाँ इन्वेस्ट करेंगे, कितना फिनटेक हमारे यहाँ इन्वेस्ट करेगा, कितना हमारे यहाँ चीज़ें आएंगी। अभी हाल ही में देखिए एक पॉइंट थ्री सिक्स एट लाख करोड़ का सेमीकंडक्टर का आपको आया है भारत में इन्वेस्ट, इन्वेस्टमेंट, तो समझ सकते हैं किसी राज्य की इतनी बड़ी आपको जीएसडीपी होता है, तो आप समझ सकते हैं कितना बड़ा इन्वेस्टमेंट आता है इन सभी तथ्यों के संदर्भ में। ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ेगा। तो देखिए सब चीज़ें सभी एक दूसरे से कोऑर्डिनेट है, तो आपको इस संदर्भ में समझने की जो इसे एकदम सीरियस से मत नकारिएगा। आपसे कहीं प्रश्न पूछ दे तो चेक एंड बैलेंस थ्योरी अपनाइएगा इस मुद्दे पर। चलिए आज के न्यूज़ में इतना ही, बाकी चीज़ नहीं, एक चीज़ और था उसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे। देखिए डेली एक नीचे वाला न्यूज़ है ना छूट जाता है, क्योंकि मुझे समय की भी बाध्यता देखनी होती है ना। आप लोग तो 30 मिनट में बोलते हैं कि 30 मिनट में समाप्त करें, पर कोशिश मैं हज़ार बार करूँ, सभी न्यूज़, महत्वपूर्ण न्यूज़ को कुछ 5 मिनट भी मैं बोलूँ ना तो आपको यह एक घंटा का समय अवधि चला जाता है। तो कोऑपरेट कीजिए, एक घंटा हमारे लिए भी समय निकालिए, आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा, वो आपको 10 टाइम ज़्यादा आपके लिए उपयोगी हो जाएगा और इसका असर आप लोग देख भी रहे होंगे। तो देखिए, तुर्की ने फिर एक राग आलाप दिया, पिछले साल से तो राग आलाप ही रहा है। तुर्की देश जो है, जो अब तुर्कियो हो गया है, यूनाइटेड नेशन जो सिक्योरिटी काउंसिल है उसमें जो संबोधन हो रहा है उसमें राष्ट्रपति जो तुर्कियों के राष्ट्रपति रेसेप तैयब एर्दोगन, उनके द्वारा मंगल महासभा में संबोधन में कहा गया कि भारत और पाकिस्तान के बीच जो संबंध है आज़ादी के 75 वर्ष हो गए हैं और उसके बाद भी एकजुटता स्थापित नहीं हो सकी है। हमारी प्रार्थना है कि कश्मीर में अस्थायी शांति और संपन्नता स्थापित हो। भाई साहब, आप कम से कम पाकिस्तान को ये बोलिए ना कि आतंकवाद को समाप्त कर दे, आतंकवाद के मुद्दे पर थोड़ा सा असर कर ले कि स्पष्ट विश्व को नज़र आए। तो ये सब भाषा बोली तो निकलेगी नहीं, कश्मीर के मुद्दे पर तुरंत निकल जाती है। तो जो हमारे विदेश मंत्री वह भी है ना, तो आप लोग पर सीना चढ़ कर ना जवाब देना जानते हैं। तो इसी का एक चीज़ उभरता नजरिया देखने को आया, कितनी विश्व की दोगलापंथी राजनीति होती, इसे समझिएगा आप लोग। मैं कुछ शब्द यहाँ इसलिए बोलता हूँ कि ये देश जो है ना इसी प्रकार के वक्तव्य के लिए सही सूट होते हैं। अपनी समस्याओं को गौण रखते हैं, पर विश्व की समस्याओं में भारत के संदर्भ में आपको मैं क्या बोला था एक दिन, कुछ दिन पहले बोला था ना, भारत की लोकतंत्र जो है ना, लोकतंत्र वो सभी देशों को खटकता है, सभी देश को खटकता है। जो इतनी विरासत को लेते हुए भी आज तक इस प्रकार का आंदोलन नहीं हुआ जो गृह युद्ध की स्थिति को उत्पन्न कर। तुर्कियों में ऐसे कई विरोध हो चुके हैं। इसी प्रकार बहुत से ऐसे देश हैं भारत के लोकतंत्र को है ना पचा ही नहीं पाते, इसलिए समस्या यहाँ यही उत्पन्न उत्पन्न हो जाता है। वो पाकिस्तान हो, चीन हो, या तो और भी अरब की कंट्री हो, भारतीय लोकतंत्र को पचा ही नहीं पाता। या यूरोप के बहुत से ऐसे कंट्री जो अंदर ही अंदर ही भारत के लोकतंत्र की धराशायी होने की कामना करते हैं और उसके खिलाफ लॉबी क्रिएट करते हैं। तो देखिए, भारत के लोकतंत्र के संदर्भ में है ना चीज़ें आपको समझने की ज़रूरत है। भारत का लोकतंत्र ही सबसे इम्पोर्टेंट है, लोकतंत्र ही सबसे मजबूत पक्ष है और विवाद देखने को यहाँ मिलता है। तो जैसे तो यहाँ पर देखिए, पाकिस्तान के अलावा एर्दोगन ही एकमात्र ऐसा नेता है जो हाल के वर्षों में अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर कश्मीर को चर्चा किया है। सभी लोग समझ गए, चीन के, चीन भी कहीं ना कहीं चुप हो गया मामलों को लेकर। और भी राष्ट्र, ईरान भी था, ईरान भी आपको ये मामले में अभी हालिया चुप्पी साधे हुआ है, लेकिन हिजाब के मामले में और धर्म के मामले जो हाल ही में जो मामला उठा था नबी के मामले में, तो उसमें कुछ बातें की थी, पर फिर पुनः भारतीय दबाव में आके वो उन्होंने सभी वापस ले लिया। मैं लॉबी की हमेशा बात करता हूँ, लॉबी के संदर्भ में भारत का आंतरिक समस्या आंतरिक समस्या रहने दे, वैश्विक समस्या जाइएगा लेकर बहुत सी चीज़ें उभर कर सामने। पहले की सरकारें नहीं है, पहले के विदेश मंत्रियाँ नहीं है। हालांकि काम देखिए, मैं किसी खास विशेष पार्टी को सपोर्ट नहीं करता हूँ, पर जो स्पष्ट चीज़ें हैं मैं स्पष्ट रूप से ही बोलता हूँ। अगर कुछ चीज़ें हम पूर्ववर्ती काल में गलती नहीं करते ना, तो ये सब खमियाजा हम लोग कभी नहीं भुगतते। हम लोग लोकतंत्र को इतना अलग तरीके से समझने लगे थे ना कि हम विश्व में सॉफ्ट देश के रूप में उभरना चाहते थे। तो याद रखिएगा, जंगल जब होता, जंगल में केवल बल का ही पूजा होता है, बल को पूजा किया जाता है। जो अबल होते हैं या कमज़ोर होते हैं उनकी कभी पूजा या इज्जत नहीं की जाती है। याद रखिएगा, विश्व एक जंगल है और जंगल में शेर अगर बनना है तो हमें बल प्रयोग, बल के रूप में अपने चीज़ों को स्थापित करना होगा। ये वो किसी भी स्तर पर हो सकता है, या सुरक्षा के स्तर पर हो सकता है, कूटनीति के स्तर पर हो सकता है, राजनीति के स्तर पर हो सकता है, आर्थिकी के स्तर पर हो सकता है, टेक्नोलॉजी के स्तर पर हो सकता है। आप किसी भी स्तर पर सुरक्षा अपने आप को इम्प्रूव कर लीजिए, आपको देश पूजेगा, विश्व के अन्य देश भी आपकी मंशा रखेगी आपके साथ सहयोग करने की। अमेरिका का मैं एग्जाम्पल देना चाहूँगा यहाँ पर। इंदिरा गांधी, माननीय जो हमारे प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री थी, वो इंदिरा गांधी के संदर्भ में उस समय के जो तत्कालीन वहाँ के राष्ट्रपति थे, उन्होंने मिलने से समय नहीं देते थे और कुछ समय तक उनको अपने ऑफिस के बाहर, व्हाइट हाउस जो होता है, ऑफिस जो चैम्बर होता है, उनको कुछ समय के लिए, कुछ बाहर कुछ समय के लिए रोका था। तो समझ सकते स्थितियाँ ये थी। वर्तमान समय में जो सरकार है, ऐसा नहीं कि व्यक्ति विशेष के लिए यह हुआ था, व्यक्ति विशेष की भूमिका तो एकमात्र रहती है, देश की आर्थिक स्थिति कैसी है इस पर भी डिपेंड करता है। तो उस दौरान में जब गई थी तो देखिए, एक बार अमेरिका हमसे हमें चावल देने से इनकार कर दिया था, आप समझ सकते हैं, चावल देने के लिए इनकार कर दिया था। रूस से हम कैसे रूप से हम लोग मॉडरेट करके रूस से चावल मंगाए थे। तो स्थितियाँ ये आई थी। कभी ऐसा समय था कि हमें जो परमाणु हथियार के संदर्भ में जो एसेट चाहिए था उस पर रोक लगा दिया, प्रतिबंध लगाया अमेरिका ने। और जो क्रायोजेनिक इंजन है उसमें भी रोक लगाता है, विभिन्न प्रकार से रोक रोक लगाता है। पर वर्तमान जो पिछले 2014 के बाद स्थितियाँ उभरी है, देश आर्थिक रूप से भी सशक्त हुआ है, एक कूटनीतिक नेतृत्व भी हमें प्राप्त हुआ है। उसके बाद आपको देखने को मिलेगा कि अमेरिका अपने हथियारों के लिए जो नियम बना रहा है ना, नियम बनाता है सभी देशों के लिए, वो सभी देश पर लागू करता है, भारत को छोड़कर, अपवाद में भारत को। जैसे बहुत से ऐसे एग्रीमेंट है जो केवल रक्षा समझौता में भारत के डाटा शेयर करता है विश्व के अन्य देशों के साथ, पर भारत, भारत के साथ डाटा शेयर नहीं करता है। कुछ ऐसे हैं जैसे एस फोर हंड्रेड के संदर्भ में सीधी धमकी दिया था भारत को कि एस फोर हंड्रेड आपको नहीं खरीदना है, स्पष्ट शब्दों में हमारे हित प्रभावित होंगे। तो भारत ने स्पष्ट रूप से कहा कि हमारे हित सर्वोपरि है, आपकी चीज़ों को हम लेंगे पर हमारे हित के संदर्भ में ही। तो आप समझ सकते हैं एस फोर का भी हम लोग समझौता रूस से कर लिए। जब यूक्रेन विवाद हुआ तो रूस से तेल मंगाने के लिए विवाद उत्पन्न हुआ। रूस, अमेरिका ने विश्व के देशों को यह कहा कि आपको तेल वहाँ से निर्यात नहीं किया, भारत ने सस्ते दर पर तेल निर्यात किया रूस से, तो फिर भी अमेरिका चुप रहा। और अभी हाल ही में और भी समझौते करने के लिए अमेरिका उत्सुक है। तो समझ सकते हैं हमारी आर्थिक स्थिति मजबूत है तो ही तो हम जाके कर रहे हैं। हमारा परचेजिंग पावर पीपीपी मोड सबसे इम्पॉर्टेंट है। विश्व का दूसरा सबसे अमीर व्यक्ति भारत से वो आ गया है, तो समझ सकते हैं इन्वेस्टमेंट जो होगा अमेरिका में भी, तो अदानी अमेरिका में भी तो इन्वेस्टमेंट करेंगे, या उनके जो कंपनियां, उनकी जो एसेट कंपनियां, सेल कंपनियां, उनके जो देश जो कंपनियां उसमें शेयर शेयरिंग कर सकती है प्रॉफिट का, मार्केटिंग का। तो आप समझ सकते हैं आर्थिक स्थिति मजबूत होगा, पीपीपी मजबूत होगा। हम विश्व में ऐसे अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी को डेवलप किए हुए हैं, टेक इन टेक सोसाइटी को डेवलप किए हैं जो भारत में मजबूत स्थिति को उत्पन्न किया। तो इस प्रकार की जब समस्या के समाधान जब आते हैं ना, तो इसका जवाब इसी स्तर पर दिया जाना चाहिए। अब भारत उसमें उम्दा प्रदर्शन कर रहा है और अगले आने वाले सैंतालीस तक भारत इसी स्तर पर होगा। जो भी प्रधानमंत्री आएंगे भविष्य में, उनको यही नज़रिया अपनाने की ज़रूरत है ताकि देश एक विकसित देश की श्रेणी में आए। तो किया क्या, किए क्या है विदेश मंत्री हमारे जो हैं, उन्होंने तुरंत आपको तुर्की के जो सम-, समस्या जो थे, समस्या जो था साइप्रस का, वो मामला उठा दिए। पहले समस्या साइप्रस की समस्या को सुलझाने की जरूरत है, जहां पैंतीस हज़ार सैनिकों को तैनाती किए हुए तुर्की, उसके संदर्भ में बातें रखी और तुरंत बुला के अपने समकक्ष को बुलाकर यह बातें की गई है, बातचीत की गई। साइप्रस विवाद के निस्तारण की वकालत करता रहा है भारत, तो इसके संदर्भ में नोटिफाई किया तो ये बेचारा चुप हो गए फिर कि जब हमारे घर में बहुत से चूहे ने छेद कर रखा है तो दूसरे घर के छेद को हम क्या देखें कि उनमें कौन सा चूहा उसके घर में गया हुआ है। ऐसा नहीं विश्व के सभी देश साफ सुथरे हैं, सभी देशों में उनके कुछ न कुछ डीमेरिट्स है, कुछ मेरिट है। तो पहले अपने डीमेरिट्स को सुधारने की ज़रूरत है। ऐसा नहीं है कि हमारे ही डीमेरिट को बस नज़र आए। और इसकी वकालत देखिए जो विदेश मंत्री हमारे हैं बहुत उम्दा रूप से जवाब देना जानते हैं।
हाल ही में यूरोपियन कंट्री में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा था जहां पर यूक्रेन के मामले में यह बोला गया था कि, कि आपका नज़रिया यूक्रेन के संदर्भ में विपरीत है। तो भारत ने यह स्पष्ट रूप से वहाँ बोला, बोला गया उनके द्वारा, विदेश मंत्री के द्वारा, कि यूरोप की समस्या केवल यूरोप की समस्या है, पर विश्व की समस्या यूरोप की समस्या नहीं है। यानी यूरोप की समस्या विश्व की समस्या समझी जाए, पर विश्व की समस्या यूरोप की नहीं समझी जाए, यूरोप के लिए नहीं समझी जाए। कितनी स्पष्ट बात बोली थी। उसके बाद चीज़ें और भी बेहतर तरीके से विदेश नीति कूटनीति में देखने को मिला है। तो ये सब चीज़ें जो देखिए आपको व्यवहारिक स्तर पर मजबूत बनाती है, आपके आंसर राइटिंग, अपने आंसर इम्प्रूवमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है। तो ये सब चीज़ आप लोग करते रहिए, समझते रहिए। चलिए फिर कल हम लोग नेक्स्ट मिलेंगे। एक घंटे इक्कीस मिनट का वीडियो हो गया, क्षमा दीजिए, क्षमा कीजिएगा मुझे, पर प्रयास यही रखिए, आपको बेहतर स्थिति लाने के लिए बहुत ज़रूरी होता है चीज़ों के संबंध में, टॉपिक के संबंध में कुछ बातें स्पष्ट रखने के लिए। धन्यवाद, कल मिलते हैं, जय हिंद।